देखो हम लोग क्या कर रहे थे, यहाँ पे हेलो अल्किन हेलो अरीन का यहाँ पे नोमेनक्लेचर देख रहे थे, मतलब कि जो भी हैलोजन कंपाउंड था उसका नाम हम लोग कैसे लिखते हैं ये हम लोग सीख चुके थे, ठीक है। तो ये जो यहाँ पे हम पांच एग्जाम्पल लेकर के आए हैं ये तुम्हारा एनसीईआरटी बुक का है, ठीक है, जो तुम्हारे क्लास ट्वेल्थ के लिए क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। तो ये ऐसा ऐसा हम लोग को नोमेनक्लेचर जैसे यहाँ पे देख रहे हैं डिटो इसी तरह से वहाँ पे छपा हुआ दिखेगा तुम्हारे क्वेश्चन पेपर में, इसका नोमेनक्लेचर लिखना पड़ेगा और इसको लिखेगा एक नंबर में पूछेगा, ठीक है। अब यहाँ पे शर्त क्या है कि कभी-कभी तुम्हें इस तरह का देगा और तुम्हें क्या करना है, इसका नोमेनक्लेचर लिखना है। कभी-कभी तुम्हें क्या देगा कि नोमेनक्लेचर लिखा हुआ रहेगा और तुमको क्या करना है, स्ट्रक्चर्स यहाँ पे बनाना पड़ेगा। तभी दोनों टाइप का क्वेश्चंस कर लेंगे। तो अभी पांच एग्जाम्पल से यहाँ पे समझने की प्रयास करना। सबसे पहले देख रहा है ये एक्सपैंड करके तुम्हारा स्ट्रक्चरल फॉर्मूला के रूप में नहीं दिया गया, देख रहे हैं कंडेंस फॉर्मूला में यहाँ पे दिया हुआ है। अरे देख रहे हैं ना, यहाँ पे किसी तरह का कोई बॉन्ड वगैरह का कुछ चर्चा नहीं किया है और कौन किससे जुड़ा है ये भी हम लोग को जल्दी पता नहीं चल पाता है। तो इसको सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, एक्सपैंड करेंगे ताकि हम लोग को नाम लिखने में दिक्कत ना हो, ठीक है। तो सबसे पहले देखते हैं, कुछ तो हम लोग को करना नहीं है, हम लोग पहले भी जान चुके हैं कि अगर कोई भी फॉर्मूला दिया रहेगा तो उसको कैसे हम लोग स्ट्रक्चरल में बदलते हैं। तो यहाँ पे देखो तुम्हारा सी एच थ्री है, इसको क्या करेंगे, सी एच थ्री लिखेंगे। जान रहे हैं यहाँ पे सिंगल बॉन्ड होगा। सी एच टू है तो क्या करेंगे, सी एच टू। कार्बन है तो यहाँ पे क्या करेंगे, कार्बन। अब देखो तुम्हारे पास क्या है, सी एच थ्री के है, दो गो है। अब सबसे पहले समझो ये सी एच थ्री है, तुम लोग को बताए थे सी एच थ्री जब भी रहेगा मतलब किसी के साथ वो जुड़ेगा। वही अगर गलती से यहाँ पे सी एच टू रह जाता और दो रहता तो क्या करता, लंबा चेन बनाता था, मतलब ये लंबा चेन बनाने वाला है नहीं, मतलब सी एच थ्री है सो इस कार्बन में जुड़ेगा दो गो, यहाँ तक आइडिया हो जाता था। तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, इस तरह से यहाँ पे आकर के सी एच थ्री जोड़ देंगे, एक और हम लोग क्या करेंगे, सी एच थ्री जोड़ देंगे। यहाँ तक कंप्लीट है। इतना लिख लेने के बाद ये दो गो क्या जोड़े समझ में आ गया ना, क्योंकि यहाँ पे सी एच थ्री के है दो गो है। अब हम लोग को सी एच टू है तो सी एच टू क्या करेंगे, इस वाला कार्बन से यहाँ पे जोड़ देंगे, ठीक है। उसके बाद आयोडीन है तो यहाँ पे आयोडीन जोड़ दिए। तो क्या स्ट्रक्चरल बनाने में कोई दिक्कत तो नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये सारा चीज हम लोग पहले ही दूसरे तीसरे क्लास में ही हम लोग कवर कर चुके थे, ठीक है। तो इसी चलते जब भी इस तरह का फॉर्मूला दिया रहेगा कन्वर्ट किसमें कर लेना पहले, स्ट्रक्चरल में, क्योंकि जब तक उसमें बदलोगे नहीं तो नाम लिखने नहीं सकोगे। बताओ यहाँ से नाम लिख पाता है क्या, नहीं लिख पाता, गड़बड़ा जाता। तो यहाँ पे हम लोग इस तरह से कन्वर्ट करेंगे, उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, इसको नाम लिखेंगे। अब क्या करना है, लॉन्गेस्ट चेन, इधर से काउंट करोगे तो तीसरा नंबर में ब्रांच, इधर से जाओगे तो पहले हम तुम्हारा क्या जा रहा है, अरे ब्रांच जैसा ट्रीट करेगा ये भी, और फिर सेकेंड पोजीशन में आ जाएगा। तो हम लोग काउंटिंग इधर से करेंगे, इधर से वन हो जाएगा, यहाँ पे टू हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, फोर हो जाएगा, ये हम लोग को ब्रांच हो जाएगा, ये भी हम लोग को ब्रांच हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे नाम लिखना है, मिथाइल, मिथाइल हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, आयो मतलब आयोडो हो जाएगा। अब बताओ मिथाइल पहले आता है कि आयोडो, मतलब आई पहले आता है कि एम आता है पहले? आई पहले आता है, तो आई का नाम पहले लिख लेंगे। तो आई का पहले यहाँ पे नाम लिखेंगे, क्या लिखेंगे, कितना पोजीशन पे है, वन पोजीशन पे, तो वन पे क्या लिखेंगे हम लोग, आयोडो लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद टू टू पोजीशन पे है, मतलब टू और टू, यहाँ पे डाई हो जाएगा, और क्या है तुम्हारा, मिथाइल है, तो मिथाइल लिखेंगे, ठीक है। अब लॉन्गेस्ट चेन कितने कार्बन, चार कार्बन, चार कार्बन के लिए क्या लिखते हैं, ब्यूटेन लिखेंगे। अरे सिंगल बॉन्ड है ना, इसी चलते कोई दिक्कत तो नहीं होना चाहिए। फिर इसको समझो, यहाँ पर भी हम लोग किसी तरह के एक्सपैंड करके तो दिया नहीं गया, इसको फिर हम लोग को क्या करना है, स्ट्रक्चरल में पहले कन्वर्ट करना है। कैसे करेंगे, करते जाओ। सी एच थ्री है, सी एच है, डबल बॉन्ड है, सी है। अब ये जो सी एल है वो इस पे जुड़ेगा, अरे उसी पर से ना जुड़ेगा। अभी वैसे भी देखो ये दो को बनल है, अरे दो को बनाया है कार्बन, एक इधर से बनाएगा इधर से, इधर चार को कंप्लीट हो जाएगा। बच्चा इसके पास तो दो इधर बनाया है, एक इसके साथ बनाएगा, तीन गो, तो एक को खाली बचेगा तो यही जुड़ेगा। मतलब इस वाला कार्बन के पास कौन जुड़ेगा, ये वाला सी एल जुड़ेगा। मतलब कहीं भी जोड़ दो, यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी एल। अब इधर से कौन जुड़ जाएगा तुम्हारा, सी एच टू, ये जुड़ जाएगा तुम्हारा सी एच। अब देखो सी एच थ्री है, मतलब कोई कार्बन के साथ जुड़ेगा, इतना तो पता चल जाता है ना। अब सी एच थ्री के है, दो गो, अब दो जोड़ दो, या तो फिर तुम इधर एगो जोड़ दो और एगो किधर जोड़ दो, इधर जोड़ दो, इसी तरह से जोड़ेगा। कंप्लीट हो गया इसका स्ट्रक्चर। अब क्या करना है, नाम लिखना है। अब देख रहा है कि लॉन्गेस्ट चेन तो यही हो जाएगा, अरे यही हो जाएगा। अब देखो डबल बॉन्ड आ गया, क्या क्या गया, डबल बॉन्ड। अब जिधर से तुम्हारा सामने पड़ेगा फर्स्ट सेकेंड, और इधर से करेगा, देख रहे हैं तुम्हारा फोर्थ पोजीशन में आएगा, मतलब थर्ड वाला से हम लोग काउंट करेंगे तो इधर से काउंट करेंगे one two three four five और सिक्स, ठीक है। ये तुम्हारा क्या हो जाएगा, ब्रांच हो जाएगा। अब यहाँ पे नाम लिखना है, नाम कैसे लिखोगे, सबसे पहले सी एल है मतलब वो क्या आ जाएगा, क्लोरो, ये क्या हो जाएगा, मिथाइल। कौन पहले आएगा, सी आएगा। इसका मतलब यहाँ पे क्या लिखेंगे हम लोग, थ्री पे तुम्हारा क्या आ जाएगा, क्लोरो हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद तुम्हारा कितना पोजीशन है, फाइव पोजीशन, क्या है तुम्हारा, मिथाइल है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, मिथाइल लिखेंगे। कंप्लीट हो गया। अब लॉन्गेस्ट चेन कितना कार्बन, छह कार्बन, छह कार्बन के लिए हम लोग क्या लिखते हैं, हेक्स लिखते हैं। अब देखो डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड कितना पोजीशन पे है, टू पोजीशन पे, तो यहाँ पे टू लिखेंगे और डबल बॉन्ड के लिए क्या लिखते हैं, ई एन ई। कंप्लीट हो गया, आसान है। बस यहाँ पे मकसद क्या है, सिर्फ यहाँ पे जो स्ट्रक्चर्स यहाँ पे देख रहा है इसको बना लेना है पहले, उसके बाद उसका क्या करना है, नाम लिखना है। अब इधर देखो ये जो तीन कंपाउंड है ऐसा ऐसा तो बना लेगा ना। और तुम लोग का एनसीईआरटी में जितना भी एग्जाम्पल है उसको हम पीपीटी के रूप में वहां पे बना चुके हैं, उसको सेंड कर देंगे, तुम लोग वहां पे बना लेना, ठीक है। बाकी यहाँ पे देखो ये जो है मेटा पारा और ऑर्थो, ये हम लोग को बेंजीन वाला कहानी आ रहा है। क्या चाह रहा है, बेंजीन वाला कहानी। तो इस तरह का देखेगा तो इसको कैसे बनाएगा, तो इसको समझो अच्छा तरीके से, नहीं समझोगे फिर फंस जाओगे। सबसे पहले देख रहे हैं क्या है तुम्हारे पास, एम है। यहाँ पे देख रहे हैं क्या लिखा हुआ है, पी, यहाँ पे क्या है, ओ। तो ये जो हम लोग बता रहे थे उस दिन कि बेंजीन वाला जो कहानी रहता था, ठीक है ना, बेंजीन वाला। मान के चलो यहाँ पे कुछ भी लग गया, क्या चीज हो गया, कुछ भी लग गया, तो इसके रिस्पेक्ट पे हम लोग क्लासीफाई करते हैं कि कौन तुम्हारा ऑर्थो होगा, कौन होगा पारा, कौन होगा मेटा। जैसे कि अगर कुछ यहाँ पे लग गया, ठीक है ना, लगने के बाद इसका जो सेकेंड वाला पोजीशन रहता है, जैसे यहाँ पे वन हो जाएगा, टू हो जाएगा, थ्री, फोर, तो जो सेकेंड वाला इसके रिस्पेक्ट में जो सेकेंड वाला पोजीशन रहेगा उसको बोलते हैं ऑर्थो, इसको बोलते हैं मेटा और इसको बोलते हैं पारा। यहाँ तक कंप्लीट हो गया। अगर यहाँ हटा करके मान के चलो तुम्हें यहाँ पे लगा दिए, कहाँ लगा दिए, यहाँ पे। अब इसके रिस्पेक्ट में बोलना पड़ेगा, इसके रिस्पेक्ट में जाओगे तो अभी ये ऑर्थो हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा मेटा, और ये क्या हो जाता पारा हो जाता। कंप्लीट हो गया ना, मतलब समझ में आ रहा है। जहां पोजीशन, अरे बेंजीन में कहीं भी जुड़ सकता है ना, तो कहीं भी तुम जोड़ोगे तो उसी के रिस्पेक्ट में हम लोग गिनते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे देख लिया। अब देखो यहाँ पे तुम्हारे पास जो लिखा हुआ है इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे स्ट्रक्चर्स बनाते हैं। मेटा लिखा हुआ है, मेटा लिखा हुआ है। अब यहाँ पे देखो मेटा के बाद तुम्हारा क्या लिखा है, सी एल और सी एच टू लिखा हुआ है। उसके बाद देख रहा है सी सिक्स एच फोर। और तुम्हें पता है कि जो तुम्हारा बेंजीन होता है, ठीक है, अब ये जो बेंजीन का तुम फॉर्मूला देखोगे तो इसका होता है सी सिक्स एच सिक्स होता है, इतना होता है। अब देखो अगर ऑर्थो और मेटा आ रहा है, कहानी अगर आ रहा है, इसका मतलब यही तो तुम समझेगा कि यहाँ पे कुछ जुड़ा होगा, इसके रिस्पेक्ट में ऑर्थो मेटा पारा बोल रहा होगा, मतलब एक को कहीं भी जुड़ा होगा, चाहे यहाँ पे जुड़ा हो, चाहे यहाँ जुड़ा हो, यहाँ जुड़ा हो। तो अगर ये दोनों यहाँ पे जुड़ा है, इसका मतलब क्या है, जो हाइड्रोजन था हाइड्रोजन को हटा करके उन लोग बैठा होगा, मतलब दो तो हाइड्रोजन कम गया होगा। तो इसका मतलब इसमें जो बेंजीन का फॉर्मूला हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, सी सिक्स तो होगा लेकिन एच क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा। मतलब इस तरह से कभी भी दिखा मतलब समझ आना वो बेंजीन है। अरे समझ में आ रहा है ना, तो इसमें गड़बड़ाना नहीं, वैसे भी तो सी सिक्स ये सब देख करके ऑटोमेटिक अनुमान लगा लेगा, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब देखो अभी फिर से इसको धीरे धीरे चलते हैं कि कैसे स्ट्रक्चर्स बनाएंगे। मेटा समझ गया। अब सबसे पहले हम लोग बेंजीन का बात कर रहे हैं तो बेंजीन हम लोग छाप ही लेते हैं, छाप लिए, इसको इसी तरह से कर दो, चाहे वो डबल बॉन्ड कर लो, ठीक है, चलो डबल बॉन्ड हम लोग कर ही लेते हैं उस तरह से, ठीक है। अब हम लोग को देखो मेटा है, अब मेटा पोजीशन में तो इसका नाम नहीं बोल रहा है, अब किसके रिस्पेक्ट में बोल रहा होगा, तो इसके रिस्पेक्ट में बोल रहा होगा, मतलब ई यहाँ पे जहां जुड़ा होगा उसके रिस्पेक्ट में बोल रहा होगा ये मेटा पोजीशन। अब देखो ये जो सी सिक्स एच फोर है इससे कौन जी जुड़ा है, सी एच टू है, सी एल है और मतलब सी एच टू सी और सी एच थ्री तीन वो है, ठीक है। इसका मतलब मान के चलो यहाँ पे जोड़ देते हैं, क्या जोड़ देते हैं, यहाँ पे, तो यहाँ पे जोड़ोगे तो तुम्हारे पास क्या जुड़ेगा, सी एच टू पहले, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा सी एच टू, इसके साथ कौन जुड़ा है, कार्बन जुड़ा है। अब इस कार्बन के साथ सी एच थ्री के भी जुड़ा है, तीन गो, तो यहाँ पे हम लोग क्या कर देंगे C H three, C H three और यहाँ पर भी क्या हो जाएगा सी एच थ्री, कंप्लीट हो गया। इसके रिस्पेक्ट में क्या चीज बोल रहा है, मेटा, मतलब यहाँ वाला जानते हैं ऑर्थो, यहाँ वाला क्या होता है मेटा, अरे यही होता है मेटा, पारा होता है फोर्थ पोजीशन वाला। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा तुम्हारा मेटा, और मेटा में तुम्हारा क्या है सी एच टू और सी एल है, मतलब सी एच टू जुड़ा होगा और उससे क्या जुड़ा होगा सी एल जुड़ा होगा। इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा सी एच टू इधर जोड़ोगे चाहे इधर जोड़ो, तो इधर क्या हो जाएगा सी एल। स्ट्रक्चर क्या होगा समझ में आ गया।
कैसे होगा समझ में आ गया? चलो अब क्या करना है हम लोग को, नोमेनक्लेचर लिखना है। नोमेनक्लेचर लिखना है तो अब क्या करेगा, कहीं से भी काउंटिंग कर लो, यहाँ से करो, यहाँ से करो, कहीं से भी कर लो, समझ में आ गया ना। तो कहाँ से काउंटिंग करोगे, तो अभी तुम देखा कि यहाँ से काउंटिंग करना पड़ रहा है, क्यों? क्योंकि इसी के रिस्पेक्ट में तो ऑर्थो पैरा मेटा ये सब बोला, तो जहाँ से बोल दिया चलो यहीं से वन कर देंगे, यहाँ से कोई दिक्कत तो होना नहीं चाहिए। अरे समझ में आ रहा है ना। तो यहाँ पे वन बोल देंगे, यहाँ पे क्या हो जाएगा टू, यहाँ पे हो जाएगा थ्री, तीने तक है ये तो तीने तक हम लोग काउंट करेंगे, वैसे जान रहे हो तो घुमा के चलेगा छः हो जाएगा, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये तो हम लोग को एक तरह से बोलो तो कॉम्प्लेक्स ब्रांच हो गया, अरे हो गया कि नहीं। जैसे यहाँ पे देखेगा तो ये क्या हो जाएगा वन डैश, ये हो जाएगा टू डैश, ये हो जाएगा थ्री डैश, और ये हम लोग को क्या हो जा रहा है ब्रांच हो जा रहा है, और ये भी हम लोग को क्या हो जा रहा है ब्रांच, और ये तो पहले से ही कॉम्प्लेक्स ब्रांच है, समझ में आ गया। इसका नाम लिखोगे तो कैसे लिखोगे, सबसे पहले देखो कॉम्प्लेक्स ब्रांच का नाम पहले लिख लो, ठीक है। और वैसे भी देख रहा है कि इसका नाम लिखोगे, इसका नाम लिखोगे तो इसमें क्या लिखोगे, थ्री पोजीशन पे तुम्हारा क्या हो जाएगा, थ्री पोजीशन में तुम देने जाओगे तो यहाँ पे तुम क्या लिखोगे,
मेटा।
अरे मेटा नहीं, अब नोमेन आईयूपीएसी नाम लिखना है, क्या चीज लिखना है, आईयूपीएसी नाम, तो पोजीशन लिखेंगे, इसका क्या लिखेगा, थ्री पे तुम क्या लिखेगा, मिथाइल क्लोराइड लिखो, मतलब क्या चीज, थ्री पे क्लोरो मिथाइल लिखेगा, क्या लिखेगा, क्लोरो मिथाइल, या तो फिर इसको इस तरह से तुम लिख सकता है, यहाँ पे थर्ड पोजीशन है, इसको फिर वन डैश बोल दो, तो यहाँ पे तुम ऐसे बोलोगे कि वन डैश पे तुम्हारा क्या हो जाएगा, क्लोरो हो जाएगा, अरे ये तो ब्रांचन हो गया रे, तो उस पे तुम्हारा वन, इसमें देखो फिर इसको करेगा ना वन डैश, तो वन डैश पे तुम्हारा क्या हो जाएगा, क्लोरो, तो यहाँ पे लिख देंगे वन क्लोरो, उसके बाद तुम्हारा इसको क्या बोलेंगे, मिथाइल, तो यहाँ पे क्या लिखोगे तुम, मिथाइल लिखोगे, अरे यही चीज ना लिखोगे, यहाँ तक तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए। लेकिन जब इस तरह से डायरेक्टली जुड़ा रहता है ना इस तरह से, तो डायरेक्टली सिर्फ यहाँ वाला पोजीशन लिखते हैं, इसको डायरेक्टली क्या बोल देते हैं, ये वाला जो वन डैश लिखे इसको ना लिख करके डायरेक्टली हम लोग क्या बोल देते हैं, क्लोरोमिथाइल। सिर्फ यहाँ पे पोजीशन इसका वाला दे देंगे, क्या चाहिए यहाँ पे, थर्ड पोजीशन पे। और नहीं तो अभी तुम लिखने जाता तभी इसी तरह से लिख रहा था, अभी तुम क्या लिख रहा था, पहले थ्री लिखता, फिर यहाँ पे वन डैश लिखता, अरे इसी तरह से नहीं लिखता, लेकिन इस तरह से ना लिख करके डायरेक्टली हम लोग क्या करेंगे, थ्री पे तुम्हारा क्या है यहाँ पे क्लोरो मिथाइल है, समझ में आ गया ना।
वहाँ क्लोरीन होता है।
क्या क्लोरीन, इसको
ऊपरे ऊपरे ब्रांच जो दिए दो घेरे हैं। वहाँ दो क्लोरीन है।
कहाँ क्लोरीन दोगे,
किसी ने आपको क्वेश्चन में दो क्लोरीन दिए
कहाँ है, एक एक तो है, ये सीएल नहीं है रे, ये ब्रैकेट है रे, समझ में आया, ये ब्रैकेट है, सीएल नहीं है, समझ में आया।
एगो आर सी एल से।
मतलब ये समझ में, यहाँ समझाना चाह रहे सो समझ में आ गया ना कि इसमें जाता थी कॉम्प्लेक्स जैसा लिखता इसको, लेकिन ये फर्स्ट पर है, इसी चलते इसको इग्नोर कर देंगे और डायरेक्टली बोलेंगे थ्री पे ही क्या है, क्लोरो मिथाइल है, कंप्लीट हो जाएगा यहाँ पे। चलो तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे उसका, थ्री क्लोरो मिथाइल बोलेंगे, ठीक है। अब इसका नाम, इसका नाम तुम कैसे लिखेगा, तो इसमें लिखे जाएगा तो ब्रांच को पहले लिखेगा, मतलब यहाँ पे देख रहा है वन पे है तो यहाँ पे वन पे लिखेगा पहले, उसके बाद देख रहा है टू डैश टू डैश पे जाएगा, मतलब यहाँ पे टू डैश टू डैश और दो गए तो डाई और क्या लिखोगे, मिथाइल लिखोगे, रेन लिखोगे। उसके बाद लॉन्गेस्ट चेन कितना है, तीन कार्बन, तीन कार्बन के लिए क्या लिखोगे, प्रोपाइल लिखोगे, अरे वही लिखोगे। अब यहाँ पे तो कंप्लीट हो गया कॉम्प्लेक्स वाला का। अब लॉन्गेस्ट चेन यहाँ पे तो ये सारा चीज खत्म हो गया। अरे इसके लिए क्या लिखता है, बेंजीन। अब चाहिए क्या चाहिए, दोनों को अरेंज करके लिखना है। अब किसका अरेंज करोगे, यहाँ पर देख रहा है डाई, यहाँ पे देख रहा है सी, किसको पहले लिखोगे, सी वाला का। अरे ऑब्वियस सी बात है, किसको लिखोगे, सी वाला का नाम लिखोगे, यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब देखो हम लोग को दिक्कत क्या होगा, सो अरे दिक्कत क्या होगा, जैसे हम लोग तो नोमेनक्लेचर मतलब जो नंबरिंग दिया था वो यहाँ से स्टार्ट किया था और यहाँ से हम लोग खत्म किया था, लेकिन एक तरह से ये देखो यहाँ से गिनो चाहे यहाँ से गिनो, पोजीशन में दोनों को हम लोग को सेम ही हो जाएगा। अरे सेम हो जाएगा ना। तो जैसे हम लोग क्या किए, यहाँ पे वन से अगर स्टार्ट करोगे तो हम लोग को थोड़ा सा गलत होने की चांसेस होगा। अब बोलेगा कैसे, अरे वही करेगा ना, अगर अल्फाबेटिकल के अनुसार से चलेगा तो इसका कहाँ चल जा रहा है, डाई पे चल रहा है, और इस पे देखोगे तो तुम्हारा क्या चल जा रहा है, सी से चल रहा है। अरे यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं हो जाएगा। क्लोरो तो सी वाला तो पहले आ रहा था, तो अल्फाबेटिकल हम लोग पहले डायरेक्टली गिनते, तो इसमें हम लोग थ्री के जगह हम लोग को क्या होना चाहिए था, वन, मतलब नंबरिंग हम लोग इस तरह से होना चाहिए था, वन टू और क्या करेंगे, थ्री करेंगे। समझ में आ गया। भले इसके रिस्पेक्ट में तुम्हारा क्या बोला था, ऑर्थो बोला था, और वैसे भी यहाँ तक समझ जाना है कि अगर मान के चलो तुम्हारे पास वो कहने का सेंस, चाहे तुम्हारा कहीं पे लिख दिया ऑर्थो, क्या लिख दिया है, ऑर्थो, सिर्फ ऑर्थो लिख दिया, इसका मतलब तो यही समझेगा, एक यहाँ लगा होगा और यहाँ लगा होगा, चाहे तुम इसके रिस्पेक्ट में बोल दो चाहे इसके रिस्पेक्ट में बोल दो, दोनों तो बच्चे एक ही हो जाएगा, अरे वही हो जाएगा। तो ये जरूरी नहीं है कि जब यहाँ पे मेटल लिखा है तो यहीं से हम लोग काउंट करेंगे, ये जरूरी नहीं है, ठीक है। इसी चलते पहले तुमको गलत करके उसके बाद फिर सही बता रहे हैं, ताकि दिमाग में थोड़ा सा जाए, तुम्हारे मन में जा सकता था ना। तो इसी चलते हम लोग को यहाँ पे कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम यहाँ से काउंटिंग करो चाहे यहाँ से काउंटिंग करो, पोजीशन तो वही ना है। अरे ऑर्थो इसके रिस्पेक्ट में बोलो मेटा तभी यहाँ होगा, इसके रिस्पेक्ट में बोलो तभी मेटा यहाँ पे होगा, तो इसमें कोई लेना देना नहीं है। तो जैसे हम लोग पहले से हम लोग काउंट करते आ रहे थे कि किस आधार से करते थे, तो अल्फाबेटिकल से। तो अल्फाबेटिकल देख रहा है यहाँ पे क्या जैसा स्टार्ट हो रहा है, सी से। यहाँ पे देख रहा है क्या स्टार्ट हो रहा है, डी से। पहले कौन आता है, सी आता है, तो सी के रिस्पेक्ट में पहले काउंटिंग करेंगे। तो जो पहले कर रहे थे वन टू, ये वाला होगा क्या, नहीं होगा। समझ में आ गया ना आप, रीजन समझ में आया ना। तो हम लोग काउंट कहाँ से करेंगे, यहाँ से। तो यहाँ पे जो हम लोग थ्री क्लोरोमिथाइल बोल रहे थे, यहाँ पे थ्री क्लोरोमिथाइल ना बोल करके क्या बोलेंगे, वन क्लोरोमिथाइल बोलेंगे। और वही जो यहाँ पे वन हम लोग बोल रहे थे, यहाँ पे क्या बोल देंगे, थ्री बोल देंगे। समझ में आ गया। तो इसका क्या अब जोड़ना है, अब जोड़ना है तो चलो पूरा लिख देते हैं। अब पहले तो इसी का नाम लिखना पड़ेगा, तो इसका नाम लिखेगा, चलो इस तरह से लिख दिए वन क्लोरोमिथाइल, उसके बाद इसको ऐड करना है उसमें, चलो उसको लिख देते हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा, और वहां पे क्या हो जाएगा तुम्हारा टू डैश टू डैश, और क्या हो जाएगा डाई मिथाइल और क्या हो जाएगा, प्रोपाइल, ठीक है। उसके बाद ये तो कंप्लीट हो गया। अब ये क्या है, सिर्फ बेंजीन था, और बेंजीन के लिए क्या लिखेंगे, बेंजीन लिखेंगे। समझ में आ गया ना कैसे लिखेंगे इसको। तो ये था इसका नोमेनक्लेचर। तो बताने के पीछे बस एक ही रीजन था, इतना टाइम इसीलिए लिए क्योंकि ये हम लोग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अब तुम भी समझ सकता है कि इतना आसान आसान तो जल्दी देता नहीं होगा बोर्ड एग्जाम में। अरे समझ रहा है ना, अब पूछेगा भैया थोड़ा सा घुमाएगा ही ना, ये जरूरी नहीं कि नहीं पूछेगा, पूछ सकता है वो वाला भी, लेकिन इस तरह का थोड़ा सा लगता है ना कि हाँ अच्छा पूछ सकता है ज्यादा, है कि नहीं, क्योंकि इसमें थोड़ा सा क्या होता है, कंफ्यूजन थोड़ा ज्यादा पैदा होता है। तो ये हो गया इसका। अब तुम्हें लिखना किसको है, फोर्थ नंबर का। तो फोर्थ नंबर पे अबर देख रहे हैं क्या चीज लिखा है, पी लिखा है। क्या लिखा है, पी। पी मतलब पारा, मतलब जो फर्स्ट पोजीशन और फोर्थ पोजीशन वाला होना चाहिए। मतलब हम लोग को पारा कौन दिखाता है, इस तरह से रहता है, तो एक यहाँ और यहाँ वाला दिखाता है। तो इस तरह से यहाँ पे स्ट्रक्चर्स में हम लोग शो करेंगे। तो एक काम करो सबसे पहले, क्योंकि बोर्ड थोड़ा भर गया है, पहले लिख लो आराम से, ठीक है। उसके बाद फोर और फाइव को बता देते हैं अलग से। चलो इतना लिख लो पहले। देखो अब ये चौथा नंबर का कैसे बनाता है, सो देखो पारा पोजीशन था, अभी तो समझ गया था पारा पोजीशन क्या होता है। सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, बेंजीन को छाप लेते हैं, ठीक है। बेंजीन छाप लिया। अब देख रहा है कि बेंजीन ये है, अरे समझ में आ रहा है ना, बेंजीन के एक बाउंड्री इधर हो गया, एक इधर हो गया, तो यही दोनों में ऐड करना है। अब देखो पारा पोजीशन में तुम्हारा क्या है, सी एल है, चलो यहाँ पे सी एल जोड़ देते हैं, या तो फिर ऊपर जोड़ दो, कहीं भी जोड़ दो, थोड़ा जिधर से मेरा जगह बन जाए उधर हम लोग कर देते हैं। यहाँ पे हम क्या जोड़ देते हैं, सी एल। अब उसका पारा पोजीशन कौन होगा, यहाँ पे होगा, अरे यही दिन पारा पोजीशन हो गया। अब यहाँ पे तुम क्या जोड़ोगे, C H two C H C H three का होल टू, मतलब कि सी एच टू यहाँ पे जुड़ेगा, चलो जोड़ दिए सी एच टू। उसके बाद कौन जुड़ेगा, सी एच जुड़ेगा, और सी एच में सी एच थ्री के एक जुड़ रहा है दो गो, तो मतलब एक यहाँ पे सी एच थ्री हो जाएगा, एक यहाँ से सी एच थ्री हो जाएगा, यही हो जाएगा उसका क्या चीज, स्ट्रक्चर। अब नाम लिखना है। अभी फिर देखो ये सबसे पहले इसका नाम लिख करके देख लो, शायद यहाँ से अल्फाबेटिकल ऑर्डर स्टार्ट हो जाएगा, क्या हो जाएगा। वैसे भी देख ले रही मिथाइल आ रहा है, क्या आ रहा है मिथाइल, अरे ब्रांच नाम लिखेगा पहले, अरे एक एक तो मिथाइल एम से शुरू होगा, अरे क्या है क्लोरो सी से होगा, मतलब यहीं से स्टार्ट होगा नंबरिंग। इतना तो अब आइडिया हो जाएगा, है कि नहीं, बार बार इसको एडिट करने की कोई जरूरत नहीं है ना। अब जो अनुमान लगाना सीख गया, तो वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर, इस तरह से नंबरिंग दिया जाएगा। अब इसका नाम लिखो, सबसे पहले देख रहा है कि यही लिखा है, तो इसका लिखोगे तो क्या लिखोगे, वन क्लोरो लिखोगे, अरे यही लिखोगे। उसके बाद इसका नंबरिंग दो, क्या हो जाएगा फोर, जबकि ये कॉम्प्लेक्स ब्रांच है, मतलब कि यहाँ पे one dash two dash three dash, तो टू डैश पे तुम्हारा क्या जा रहा है, मिथाइल हो रहा है, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, मिथाइल हो जाएगा। लॉन्गेस्ट चेन कितना कार्बन का है, तीन कार्बन, मतलब क्या हो जाएगा, प्रोपाइल हो जाएगा, ठीक है, कंप्लीट। अब तुम्हारे पास क्या है, पूरा बेंजीन खाली है, तो बेंजीन के लिए क्या लिखोगे, बेंजीन लिख दोगे, खत्म कहानी। अब तो समझ में आ गया होगा कैसे लिखेंगे, आसान लगने लगेगा। अब जैसे इसका देखो, फिर देखो बाउंड्री लाइन, ये हो गया तुम्हारा बेंजीन, मतलब एक इधर जुड़ा है, एक उधर से जुड़ा है, यही नहीं बता रहा है, तो ये सा। अब सबसे पहले फिर बेंजीन बोल रहा था, बेंजीन छाप दो, छाप दिए हम लोग बेंजीन। अब क्या करना है, ब्रोमीन है, चलो यहाँ पे हम लोग ब्रोमीन को जोड़ देते हैं। उसके बाद देख रहे हैं ऑर्थो पोजीशन, तो इसका ऑर्थो कौन हो जाएगा, अरे यही ना हो जाएगा। तो यहाँ पे तुम्हारा क्या जुड़ा है, सो देखो सी एच जुड़ा है, सी एच जोड़ दिए। अब सी एच में सी एच थ्री जुड़ा है, समझ में आ रहा है। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिखेंगे, सी एच थ्री में यहाँ पे जुड़ा है। अब फिर साथ ही साथ कौन जुड़ा होगा, सी एच टू, तो यहाँ पे सी एच टू हो जाएगा। फिर तुम्हारा कौन जुड़ा होगा, सी एच थ्री। कभी भी अगर ये वाला ऐड करने में दिक्कत होगा, सबसे पहले यहाँ बॉन्डिंग गिन लेना कि कितना वो बॉन्ड बना है। जैसे यहाँ पे देखो ये वाला इसमें जुड़ेगा कि ये वाला इसमें जुड़ेगा, कंफ्यूजन था, सबसे पहले डिसाइड कर लो। इस सी एच टू को देखो, दो तो पहले से बना चुका है, अरे एक इधर से बनाएगा तीन को, एक इधर ककरोच तो जुड़ेगा ना, अब सी एच थ्री से तो जुड़ नहीं सकता है। अब इसमें देखो एक बॉन्ड बना चुका था, एक बेंजीन से जुड़ेगा दो गो, एक इधर से जुड़ेगा तीन गो, तो एक बचा है तो यही जुड़ेगा। तो मैं ऐसे डिसाइड कर लेना, क्योंकि कभी सी एच थ्री भी रह जाए, कभी तुम्हारा सी एल भी रह जाए, तो डिसाइड कर लेना कि इसमें कितना बॉन्ड खाली है, सो ठीक है, इतना हो गया। अब नंबरिंग दे दो यहाँ पे, क्या करेगा, फिर देख रहे हैं बी से स्टार्ट होगा, मिथाइल से एम से स्टार्ट होगा, मतलब कहाँ से देगा नंबरिंग, यहाँ से, ठीक है। अब इसका नाम लिखो, तो नाम कैसे लिखोगे, वन पे तुम्हारा क्या आ जाएगा, ब्रोमो हो जाएगा। चलो टू पे चलोगे, ये कॉम्प्लेक्स ब्रांच दिख रहा है यहाँ पे, देखोगे यहाँ पे वन डैश टू डैश और थ्री डैश, तो वन डैश पे तुम्हारा क्या दिखेगा, मिथाइल दिखेगा। और फिर लॉन्गेस्ट चेन कितना है, तीन कार्बन का, मतलब क्या हो जाएगा, प्रोपाइल हो जाएगा। और फिर क्या हो जाएगा, बेंजीन। आसान है पूरा, चलो इतना लिख लो। उसके बाद हम लोग क्या लिखेंगे ना, नोमेनक्लेचर लिखा हुआ रहेगा, अब उसको क्या करना पड़ेगा, स्ट्रक्चर्स बनाना पड़ेगा। चलो उसको भी थोड़ा सा देख लेते हैं।
अच्छा।
देखो अब इसका हम लोग क्या कर रहे हैं, स्ट्रक्चर्स दिया रहे, मतलब कि हम लोग को नोमेनक्लेचर। अभी हम लोग क्या कर रहे थे, कोई भी स्ट्रक्चर्स बनाया हुआ था उसको IUPAC नेम लिख रहे थे, अभी जस्ट उस, उसका उल्टा रहता है। अरे ऐसा नहीं कि ये क्वेश्चन नहीं पूछता, अरे जैक बोर्ड में पूछा जा चुका है, ठीक ना। जैक बोर्ड ही क्या, ऐसा कोई भी कंपटीशन में बैठोगे पूछेगा ही पूछेगा। तो यहाँ पे हम लोग को नोमेनक्लेचर पहले से ही लिख दिया है, बस इसका क्या करना है, स्ट्रक्चर्स बनाना है। अब देखो सबसे पहले हम लोग ये चीज देखते थे कि नोमेनक्लेचर कैसे लिखता था, तो पहले प्रीफिक्स लिखता था, वर्ड रूट लिखता था, और क्या लिखता था, सफिक्स लिखता था। अरे ये लिखता था, और वर्ड रूट और सफिक्स तो सबसे लास्ट में लिखता था। इसका मतलब जो लास्ट में देख रहा है, अरे सफिक्स में क्या देखता था, अल्केन हो, अल्कीन हो, अल्काइन हो, यही सब देखता था। अभी देख रहा है कि यहाँ पे ए एन ई लिखा है, मतलब सफिक्स में तुम्हारा क्या हो जा रहा है, अल्केन हो गया, मतलब सिंगल बॉन्ड हो जाएगा। वर्ड रूट क्या रहता था, जो लॉन्गेस्ट चेन रहता था, लॉन्गेस्ट चेन में यहाँ पे देख रहे हैं क्या लिखा हुआ है, पेंट लिखा है। मतलब इतना तो तुम्हें क्लियर हो गया कि लॉन्गेस्ट चेन हम लोग को क्या हो जाएगा, पेंटेन। इसका मतलब क्या होगा कि सिंगल बॉन्ड से रहेगा, पांच गो कार्बन का रहेगा। मतलब जब भी तुम्हें लॉन्गेस्ट चेन छांटना है, मतलब नाम के सबसे अंतिम वाला देखना, समझ में आ गया, उसी से डिसाइड करना। पेंटेन है, चलो किसी से लिख दो, जैसे तुम्हें एक गो, दो गो हो जाएगा, तीन गो, चार गो, पांच गो हो गया, एक दो तीन चार पांच गो कार्बन, क्योंकि यहाँ पे पेंटेन था इसी चलते। अब देखो ये तो मेन चेन हो गया, अब जो भी नंबरिंग देता है, अरे इसी के अकॉर्डिंग देता था नंबरिंग। अब यहाँ पे देखो तुम्हारा क्या बोला है, सेकंड पोजीशन, तो कहीं से दे दो नंबरिंग, इधर से शुरू करो चाहे इधर से करो, कहीं से भी तुम नंबरिंग शुरू कर दो, वन टू थ्री फोर फाइव, इधर से भी दे सकता था, ठीक है। अब सेकेंड पोजीशन पे क्लोरो बोला है, मतलब सेकेंड पोजीशन में क्या लगा होगा, क्लोरीन लगा होगा। थर्ड पोजीशन में मिथाइल बोल रहा है, मतलब थर्ड पोजीशन में तुम्हारा क्या होगा, मिथाइल होगा। तो यहाँ पे इसी तरह छोड़ सकता है, चाहे एम ई लिख दो, ठीक है। तो ये हो जाता है उसका स्ट्रक्चर्स। उसी तरह से देखो सेकेंड नंबर में फिर देख रहा है, लास्ट में देखना, लास्ट में तुम्हारा क्या है, हेक्सेन तो है, लेकिन साथ ही साथ देखो क्या है, साइक्लोहेक्सेन है, मतलब साइक्लिक वाला तुम्हारा हेक्सेन बनाना पड़ेगा, और वही तुम्हारा क्या होगा, लॉन्गेस्ट चेन होगा, मतलब तुम्हारा इस तरह से हो जाएगा। अब यहाँ पे बेंजीन मत बना देना, सिर्फ साइक्लोहेक्सेन का बात किया। अब यहाँ से देखो पोजीशन देना, कहीं से भी तो स्टार्ट कर दो, one two three four five six, कहीं से भी दे सकता है। अब देखो इसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे नंबरिंग दिया होगा, तो फर्स्ट पोजीशन में क्या है, क्लोरो, मतलब यहाँ पे क्या जुड़ा होगा, क्लोरीन जुड़ा होगा। फोर पोजीशन, तो फोर पोजीशन यहाँ हो जाएगा, और फोर पोजीशन में क्या जुड़ा है, इथाइल, मतलब यहाँ पे क्या जोड़ दो, इथाइल जोड़ दो। तो यहाँ पे दो कार्बन ऐसे कर दो, या फिर इथाइल लिखना है तो इथाइल लिख दो, समझ में आ रहा है। फिर चलो इसमें, तो फिर कहाँ जाना है तुमको, लास्ट में। अब देख रहा है आयोडो है, तो आयोडो को छोड़ोगे पहले, क्योंकि ये तो उधर आ जाएगा, मतलब है क्या तुम्हारे पास, ऑक्टेन। ऑक्टेन का मतलब आठ गो कार्बन, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ गो कार्बन हो गया। अब इसी के रिस्पेक्ट में नंबरिंग तो कहीं से भी दे दो, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ठीक है। अब इसके रिस्पेक्ट में इधर नंबरिंग दिया, मतलब सेकंड पोजीशन, सेकंड पोजीशन कहाँ है, यहाँ पे सेकंड पोजीशन में भी देख रहा है कि सेकंड पोजीशन पे क्लोरो फिनाइल है, मतलब फिनाइल तुम्हारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, ब्रांच हो जाएगा, मतलब यहाँ पे जाएगा फिनाइल, और फिनाइल को ही हम लोग क्या बोलते थे, बेंजीन, कि बेंजीन जब तुम्हारा ब्रांच के जैसा ट्रीट होता है तो वहां पे लिखते हैं फिनाइल। तो यहाँ पे तुम्हारा क्या हो जाएगा, बेंजीन छापेंगे, ठीक है। अब बेंजीन में गोल भी दे सकता है या तो फिर इस तरह से भी दे सकता है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे फिनाइल तो कर दिया, अब इसमें भी तो नंबरिंग होगा, और जानता है कि जहां जुड़ता है वहीं पे वन डैश होता है। अब कहीं भी नंबरिंग दे दो, two dash three dash four dash, ऐसे करते जाओगे। अभी देख रहा है कितना डैश में है, मतलब टू वाला में सेकंड पोजीशन में क्या है, क्लोरो, मतलब यहाँ पे तुम्हारा क्या जुड़ा होगा, सी एल जुड़ा होगा, ठीक है। यहाँ तक कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे देखो वन पोजीशन पे क्या है तुम्हारा, आयोडो, मतलब वन ए पोजीशन में तुम्हारा क्या दिखेगा, यहाँ पे आयोडो दिखेगा। समझ में आ गया कैसे होगा सो, तो ये था उसका स्ट्रक्चर्स। अब देखते हैं फोर्थ पोजीशन, फिर यहाँ पे देखेगा लास्ट में देखो यहाँ पे क्या दिख रहा है, ब्यूटीन दिख रहा है, ब्यूट टू इन, मतलब चार गो कार्बन है, चार कार्बन बना लो, एक दो तीन चार, हो गया चार गो, एक दो तीन चार। अब नंबर दे दो वन टू थ्री फोर, ठीक है। अब देख रहा है कि डबल बॉन्ड देखो पहले कितना पोजीशन पे बोल रहा है, दूसरा पोजीशन, मतलब दूसरा पोजीशन ऐसा नहीं यहाँ पे दे देना, यहाँ देखा मतलब पहला पोजीशन हो जाएगा, यहाँ पे देखा तब तुम्हारा क्या होगा, दूसरा पोजीशन, ठीक है ना, ये हो गया। अब देखो इसका ब्रांच, तो फर्स्ट और फोर्थ पोजीशन में बोल रहा है, मतलब फर्स्ट पोजीशन और कहाँ बोला होगा फोर्थ पोजीशन, और दोनों जगह क्या लगा है, ब्रोमो लगा है, मतलब यहाँ पर भी तुम्हारा ब्रोमीन हो जाएगा और यहाँ पर भी क्या हो जाएगा, ब्रोमीन। तो ये था उसका स्ट्रक्चर।
बोला जाए तो स्ट्रक्चर से नोमेनक्लेचर लिखना बड़ी टफ होता है, लेकिन वही बोला जाए कि नोमेनक्लेचर से तुम्हारा स्ट्रक्चर बनाते ही बहुत आसान हो जाता है। इतना हम लोग को टफ है ही नहीं। हाँ, टफ कब हो जाएगा, जब कॉमन नेम का जब थोड़ा थोड़ा यूज होने लगेगा तब, तभी कॉमन नेम तो हम लोग सीखे नहीं, उसको अंतिम में सीखेंगे। तो वो जब दे देगा कॉमन नेम और उसके अनुसार जब हम लोग को बनाना रहेगा स्ट्रक्चर, तो वो थोड़ा सा हम लोग को दिक्कत करता है। लेकिन इसमें IUPAC नेम में सबसे आसान तो यही है। क्लियर हो गया यहाँ से। इससे रिलेटेड बहुत सारा क्वेश्चंस होगा जो तुम लोग को फिर से दिया जाएगा, ठीक है। चलो इतना लिख लो, फिर हम लोग देखेंगे अल्कोहल, फिर देखेंगे फिनोल, इथर, यही सब धीरे धीरे जितना भी फंक्शनल ग्रुप है सारा कुछ हम लोग एक एक करके कवर करेंगे, ठीक है। चलो देखो, तो हम लोग हेलो अल्किन का नोमेनक्लेचर जो था, कैसे उसका IUPAC नेम लिखा जाता था, वो सारा कुछ हम लोग कवर कर चुके थे। आज हम लोग देखने जा रहे हैं वो क्या हम लोग का हेलो अरीन है। अब हेलो अरीन कहने का मतलब, हेलो का मतलब समझ गया कि वहाँ पे हेलोजन हम लोग को जुड़ा हुआ रहेगा। साथ ही साथ यहाँ पे अरीन लिखा है। अरीन का मतलब बताए हुए थे पहले भी कि जहाँ जहाँ अरीन का वर्ड यूज होगा इसका मतलब समझ जाना बेंजीन। क्या होता है, बेंजीन, ठीक है। मतलब कि क्या समझ में आया, जैसे कि इससे पहले हम लोग एक टॉपिक लिखे थे जहां लिखे थे क्या चीज, हेलो अल्केन लिखे थे। मतलब कोई भी हम लोग को अल्केन वगैरह रहेगा उसमें क्या रहता है, हेलोजन ग्रुप जुड़ा हुआ रहता है। तो वैसे कंपाउंड को हम लोग बोलते थे हेलो अल्केन। अभी बात कर रहे हैं हेलो अरीन, तो वैसा कंपाउंड जो हम लोग को बेंजीन में क्या रहे, हेलोजन ग्रुप लगा रहे, तो वैसे कंपाउंड को ही हम लोग क्या बोलते हैं, हेलो अरीन बोलते हैं। जैसे यहाँ पे एग्जांपल में पूरा देख रहा है बेंजीन बेंजीन लगा हुआ है और उसी में तुम्हारा क्या है, क्लोरीन वगैरह लगा हुआ है, ठीक है। चलो जैसे यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे हम लोग को करना क्या है, नाम लिखना है, ठीक है। अब नाम कैसे लिखेंगे, जान रहा है बेंजीन है भैया, यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, वन टू ऐसे करके नंबरिंग देंगे। तो इसका नामकरण अगर लिखने जाओगे तो इसका दो नाम लिखोगे, क्योंकि इससे पहले तुम लोग को ऑर्थो, मेटा और पारा के बारे में भी नॉलेज दे दिया गया है। अब देखो इसका कैसे कैसे होगा। अगर इसका नोमेनक्लेचर लिखना चाहो तो तुम ऐसे लिख सकते हो, वन टू और क्या लिखोगे, डाइक्लोरो लिखोगे। उसके बाद बेंजीन है तो क्या लिखोगे, बेंजीन लिखोगे। एक तो ऐसा हो गया, ठीक है। बाकी एक और तुम ऐसे भी लिख सकता है, क्या चीज, जान रहा है कि ये दोनों कौन सा पोजीशन पे है, ऑर्थो पोजीशन पे, अरे ऑर्थो ना है, इसके रिस्पेक्ट में बोलोगे तो ये ऑर्थो है, इसके रिस्पेक्ट में बोलोगे तो ये हम लोग को ऑर्थो पोजीशन पे है। तो इसको हम लोग डायरेक्टली ये भी बोल सकते हैं कि ऑर्थो पे है तुम्हारा क्या चीज, डाइक्लोरो, अरे बेंजीन है तो बेंजीन। तो इसको दो तरह से लिख सकते हैं, एक तो काउंटिंग करके लिख सकता है, और ये जो वन टू पोजीशन था उसमें डायरेक्टली हम लोग लिख सकते हैं ऑर्थो। जान रहा है कि ऑर्थो पोजीशन पे ही, जान रहा था ना कि यहाँ पे अगर इसके रिस्पेक्ट में हम लोग बोलेंगे तो ये वाला पोजीशन हम लोग को ऑर्थो होता है, ये हम लोग को मेटा होता है, और ये वाला हम लोग को पारा होगा, ये तो हम लोग जानते हैं। तो उस तरह से भी इसका नोमेनक्लेचर हम लोग लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे देखो, अगर इसके रिस्पेक्ट में बात करेगा तो यहाँ वाला क्या होता है, ऑर्थो होता है, यहाँ वाला क्या होगा, मेटा होगा, ठीक है।
और अगर नंबरिंग दोगे तो यहाँ पे वन टू थ्री, तो इसका नोमेनक्लेचर फिर दो तरह से लिख सकता है। एक तो लिखोगे वन थ्री पे लिखोगे और यहाँ पे क्या हो जाएगा, डाई ब्रोमो हो जाएगा, और उसके बाद बेंजीन है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, बेंजीन हो जाएगा, ठीक है। एक और तरीका से लिख सकता है जो ऑर्थो मेटा पारा पढ़ा था उसके अनुसार। तो यहाँ पे देख रहा है मेटा पोजीशन पे ही तुम्हारा क्या है, अलग अलग है, अरे है ना, मतलब मेटा पोजीशन पे क्या है तुम्हारा बी आर बी आर लगा हुआ है। तो उसके लिए हम लोग क्या लिखेंगे, एम लिखेंगे, मतलब ये दर्शाएगा मेटा पोजीशन पे है और दोनों जगह तुम्हारा सिमिलर है, इसी चलते वहां पे क्या लिखेंगे हम लोग, डाई ब्रोमो लिखेंगे, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, बेंजीन। अगर तुम्हें कंफ्यूजन होता है ये सब मेटा पारा ये सब यूज करने में तो डायरेक्टली ई वाला तो मेथड सीखा है तो कोई दिक्कत नहीं, यही वाला लिखना। IUPAC नेम जब भी बोलता है तो उसको एक्सपेंड करके ही लिखने के लिए वहां पे बताया जाता है। तो उसमें वन टू थ्री जो वो जानता था उसी तरह से लिख कर आना। हो सकता है इसमें तुम लिखने जाओ तो कंफ्यूज हो जाओ, गलत भी हो सकता है। तो इसको सिर्फ सिखाया जा रहा है कि देखो इस तरह से भी नाम लिखते हैं, लेकिन तुम लोग प्रीफर करना ऊपर वाला, क्योंकि इसको बहुत ही अच्छा तरीके से तुम लोग सीख चुका है। चलो इसको करोगे तो यहाँ पे फिर उसी तरह से वन टू थ्री फोर, फिर उसी तरह से करोगे वन और फोर पे, तो यहाँ पे क्या लिखोगे वन फोर पे तुम्हारा क्या हो जाएगा डाई, और आयोडो है तो यहाँ पे क्या लिखेंगे आयोडो लिखेंगे, क्योंकि आयोडीन था तो डाई आयोडो, और उसके लिए बेंजीन के लिए क्या लिखोगे बेंजीन लिखोगे, ठीक है। अब तो समझ ही गया है। फिर उसके लिए पारा लिखोगे, फिर डाई, डाई आयोडो और बेंजीन, तो वैसे ही लिखोगे। अब यहाँ पे इस कंडीशन पे देखो, यहाँ पे देख रहा है कि एक क्लोरीन लगा है, यहाँ पे बॉन्डिंग को देखोगे तो चार बॉन्डिंग कंप्लीट हो चुका है, अरे है ना। तो इसका अगर नामकरण लिखोगे तभी तुम क्या लिखोगे, सबसे पहले तुम देख रहे हो बेंजीन है, और बेंजीन में ही तुम्हारा क्या लगा है, छह गो क्लोरीन यहाँ पे लगा गया है। अब नंबरिंग भी दोगे तो वन टू थ्री फोर ऐसे करके करोगे, अरे नंबरिंग इसका देखो दो तरीका से लिख सकता है। अगर एक नंबरिंग देना है तो किसी के रिस्पेक्ट में one two three four five six ऐसे करके दे सकते हो, लेकिन देख रहे हो कि हर एक पोजीशन पे तुम्हारा क्या है, बेंजीन में तुम्हारा लगा ही हुआ है, तो इसको डायरेक्टली हम लोग क्या बोल देंगे, छः को है तो छः के लिए डायरेक्टली हम लोग हेक्सा यूज कर देंगे। अब इसमें one two three four five, अरे जान रहा है कि कोई छूटिए नहीं रहा है, अरे कोई छूट ही नहीं रहा। अगर मान के चलो बीच बीच में दो तीन गो रहता तो उसके लिए नंबरिंग लिखते रिस्पेक्ट दे करके, लेकिन अभी देख रहा है सभी पोजीशन पे तुम्हारा है, तो क्या नंबरिंग देने से कोई आवश्यकता है नहीं। डायरेक्टली अगर तुम हेक्सा लिखोगे तो ऑटोमेटिक समझ जाएगा कि सभी पोजीशन पे तुम्हारा क्या लगा है, सी एल लगा है। तो यहाँ पे लिखेंगे हेक्सा और यहाँ पे क्या लिख देंगे, क्लोरो लिख देंगे। बाकी तुम्हारे बेंजीन है तो क्या लिखेंगे, बेंजीन लिख देंगे। तो इस तरह से उसका नामकरण हम लोग लिख देंगे। समझ में आ गया नहीं है? यहाँ पे नंबरिंग भी दे सकता है one two three four five six, फिर हेक्सा लिख देना, फिर क्लोरो बेंजीन। लेकिन जान गए कि सभी पोजीशन पे है ये, तो डायरेक्टली हेक्सा बोलेगा, अरे हेक्सा का जैसे बोलेगा तो वो वही जैसा लगेगा। बेंजीन में कहाँ जुड़ सकता है, एक एक तो जुड़ ही सकता है, अरे एक एक जुड़ेगा तो सभी पोजीशन पे तुम्हारा हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा यहाँ तक। तो जैसे लिखना है उसको वैसे भी लिख सकता है। बाकी यहाँ पे देखो, ये हम लोग को अलग टाइप का कंपाउंड देखने को मिल रहा है। जैसे यहाँ पे देख रहा है बेंजीन तो है, Cl भी तो लगा है, लेकिन ये Cl देख रहा है कि बेंजीन के बाद हम लोग को लगा हुआ एक CH2 मतलब कार्बन लगा है, उसके बाद वो लगा हुआ है, ठीक है। मतलब यहाँ पे देख रहे हैं दो चीज है, एक तो साइक्लिक कंपाउंड भी देख रहे हैं, एक ओपन चेन भी दिख रहा है। अब यहाँ पे दिक्कत ये होता है कि किधर से हम लोग नंबरिंग करेंगे और किधर से नंबरिंग नहीं करेंगे। जैसे हम लोग यहाँ पे अगर देखेगा कार्बन की संख्या तो यहाँ पे छह गो है और यहाँ पे कितना है, एक गो। अगर तुम प्रीफर करने जाओगे तो तुम छह वाला करने जाओगे, जो कि क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। गलत इसलिए हो जाएगा कि जब हम लोग फंक्शनल ग्रुप को नहीं पढ़े थे पहले, तब हम लोग काउंट करते थे कि जिसमें नंबर ऑफ कार्बन के चेन ज्यादा है उसको हम लोग मेन चेन मानेंगे, और जिसमें चेन का मतलब कि कार्बन की संख्या कम है उसको हम लोग ब्रांच के जैसा ट्रीट करेंगे। लेकिन जैसे फंक्शनल ग्रुप आ जाता है, फंक्शनल ग्रुप अभी कौन है तुम्हारा, Cl है, अरे Cl है ना फंक्शनल ग्रुप। तो जब हम लोग को फंक्शनल ग्रुप कोई भी हम लोग को ओपन चेन रहे चाहे रिंग चेन रहे, तो किसी में अगर अटैच हो जाएगा तो उसी को हम लोग मेन चेन लेकर के चलते हैं। जैसे भले ही यहाँ पे तुम्हारा क्या है, बेंजीन है, तो बेंजीन को हम लोग मेन चेन नहीं काउंट करेंगे, किसको काउंट करेंगे, ओपन चेन वाला को। तो ओपन वाला चेन वाला करोगे तो यहाँ पे वन ए पोजिशन पे है, अरे वन ए पोजिशन पे है, तो ये हम लोग को मेन मेन चेन हो जाएगा। और बाकी जो ये हो जाएगा बेंजीन, ये बेंजीन को किसके जैसा ट्रीट करेंगे हम लोग, ब्रांच के जैसा करेंगे। और जानता है पहले ब्रांच का नाम ये सब लिखता है, अरे प्रीफिक्स ये भी हो गया, और ये जो क्लोरीन ये सब रहता था ये भी तो प्रीफिक्स जैसा यूज होता था। अब यहाँ पे देखो क्लोरो, क्लोरो के लिए क्या लिखेंगे हम लोग, सी से यूज करेंगे। बाकी ये देखो क्या है, बेंजीन, और बेंजीन को जब ब्रांच के जैसा लिखते थे उस समय बताए थे कि उसके लिए हम लोग फिनाइल लिखते हैं, क्या लिखते हैं, फिनाइल, तो ये लिखते हैं। अब ये देखो फिनाइल के लिए यहाँ पे किस चीज से शुरू कर रहे हैं, पी से, और क्लोरीन में क्या चाहिए, सी से, तो पहले सी वाला लिख लेंगे। अब देखो ये भी वन ए पोजीशन पे आएगा और ये भी वन ए पोजीशन पे, तो वन वन तुम लिख भी सकता है नहीं भी लिख सकता है। जैसे उसका नामकरण इस तरह से लिख सकता है, वन पे तुम क्या लिख सकता है, क्लोरो लिख सकता है, फिर यहाँ पे वन पे तुम क्या लिख सकता है, फिनाइल लिख सकता है, फिनाइल लिखेगा। उसके बाद एक कार्बन है तो उसके लिए क्या लिखेगा, मीथेन लिखेगा, ठीक है। तो एक ऐसा भी लिख सकता है, ठीक है। और बाकी तुम देख रहे हैं ये भी वन ए पोजीशन पर, ये भी वन ए पोजीशन पे, तो कोई जरूरी नहीं है। अगर अलग अलग पोजीशन पर रहता तो हम लोग डिनोट करते, तो नहीं है तो डायरेक्टली हम लोग इस तरह से भी लिख सकते हैं यहाँ पे कि डायरेक्टली लिख दो यहाँ पे क्लोरो और यहाँ पे क्या लिख दो, फिनाइल लिख दो, और फिर यहाँ पे क्या लिख दो, मीथेन। मतलब बात कहने का समझ में आया कि लिखने का तो वन वन भी तुम दिखा सकता है, लेकिन जबकि देख रहे हैं कि दोनों तरफ वन ए पोजीशन में है, जैसे मीथेन है, अरे मीथेन है तो भैया एक एक कार्बन है ना, अब उसमें प्रीफिक्स लिख दिया है, एक क्लोरो लिख दिया एक फिनाइल है, तो ये तो ऑटोमेटिक समझ जाएगा कि एक वो कार्बन तो उसी में तो जुड़ा ही होगा, एक फिनाइल भी जुड़ा होगा और एक तुम्हारा क्या लगा होगा, क्लोरीन भी जुड़ा होगा। तो तुम चाहो तो यहाँ पे वन वन करके ऐसे भी लिख सकता है, और नहीं तो वन पोजिशन पर इसी चलते इसी तरह से सटा करके भी लिख सकता है। दोनों नोमेनक्लेचर में दिक्कत नहीं होना चाहिए। तो लिखना है तो ऐसे भी लिखो, लिखना है तो ऐसे भी लिखो, ठीक है। तो जो नया नया टर्म्स यूज करेंगे उसके लिए फिर बताना बहुत जरूरी है। ये सब तो सीख चुका है पहले से ही, लेकिन और किस तरह से लिखा जा सकता है उसको भी बताना बहुत जरूरी हो जाता है।
जैसे इसमें देखो फिर ये हम लोग को ब्रांच के जैसा ट्रीट करेगा क्योंकि हैलोजन हम लोग को लग गया यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि ये भी हम लोग को ब्रांच के जैसा बिहेव करेगा। अब इसका नोमेनक्लेचर लिखेगा, फिर देख रहे हैं वन पोजीशन पे है तो वन पोजीशन है भैया, तो उसी तरह से लिखेंगे इसका भी क्या लिखेंगे हम लोग, वन वन पे फिर करेगा और डाई डाई हम लोग को क्लोर हो जाता, फिर हम लोग को वन पोजीशन पे क्या हो जाएगा, फिनाइल हो जाएगा। तो लेकिन उस तरह से ना लिख करके डायरेक्टली ऐसे भी तो लिख सकते हैं, डायरेक्टली लिख सकते हैं डाइक्लोरो, क्या कि जान रहे हैं कि एक एक पोजीशन पे तो होबे करेगा, है कि नहीं। अरे दो है तो दो को डायरेक्टली हम लोग लिख दिए, चाहे कि तुम तो ऐसे भी लिख सकता है, तो इसको हम लोग इग्नोर कर दे रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है ना। जैसे यहाँ पे सीख गया उसी तरह से उसको भी लिखना है, तो यहाँ पे हो गया। बाकी यहाँ पे देख रहे हैं वन पोजीशन पे फिर यहाँ लिख सकता था और फिनाइल लिखता, लेकिन उसके लिए डायरेक्टली हम लोग यहाँ पे क्या लिख दे रहे हैं, फिनाइल लिख दे रहे हैं। समझ में आया ना। यहाँ पे वन घुसेगा और यहाँ पे one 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 comma one, क्योंकि दो को हम लोग को क्लोरो है ना, इस तरह से। बाकी यहाँ पे हम लोग को क्या हो जाएगा, मीथेन हो जाएगा। कंप्लीट हो गया। बाकी इसमें देखो ये भी हम लोग को एक एक कार्बन का है, फिर उसी तरह से तो इसमें भी तुम लिखोगे तो क्या हो जाएगा, डायरेक्टली तुम लिख सकता है ट्राई क्लोरो लिख सकता है, और फिर ये वन ए पोजीशन पे तुम्हारा क्या है, बेंजीन है, तो उसके लिए क्या लिखेंगे, फिनाइल लिखेंगे, और एक कार्बन है तो उसके लिए क्या लिखेंगे, मीथेन लिखेंगे। समझ में आ गया। बाकी देखो दिक्कत होगा इधर, इधर दिक्कत इसलिए होगा क्योंकि यहाँ पे देख रहे हैं तुम्हारा फॉर्मूला के टॉप से रूप में दिया है, यहाँ पे कंडेंस करके दिया हुआ है। अब यहाँ पे कंडेंस फॉर्म में है तो इसको सबसे पहले स्ट्रक्चर्स बनाना पड़ेगा, तब नोमेनक्लेचर अच्छा तरीके से लिख पाओगे। जैसे कि तुम लोग को बताया था कि ये जो पी लिखा रहे चाहे एम लिखा रहे, इसका मतलब तो समझ जाते हो कि उसमें क्या होगा, ऑर्थो मेटा ऐसे करके पोजीशन की बात करता है। जैसे इसका स्ट्रक्चर्स की बात करेगा तो सबसे पहले देखो सी एल लिखा है, क्या लिखा है, सी एल। और जानते ही ऑर्थो और मेटा पारा जो भी यूज होता है वो सिर्फ और सिर्फ बेंजीन के रिस्पेक्ट में काम करता है। किसके रिस्पेक्ट में करता है, बेंजीन का। और बेंजीन का फॉर्मूला जानते जाता है, अरे सी सिक्स रहेगा, खत्म कहानी। बाकी यहाँ पे चार इसीलिए हो गया क्योंकि सी सिक्स और एच सिक्स होता था बेंजीन का, लेकिन यहाँ पे देख रहे हैं दोनों तरफ कुछ ना कुछ लगा है, तो एक तरफ लगा होगा एक इधर लगा होगा, तो दो हाइड्रोजन को रिमूव करके लगा होगा, इसी चलते हाइड्रोजन की संख्या यहाँ पे दो को कम गया है। तो सबसे पहले क्या करना है, हम लोग को बेंजीन छाप लेना है, क्योंकि हम लोग जान गए कि अगर हम लोग को सी सिक्स एच फोर है इसका मतलब हम लोग को बेंजीन तो होगा ही होगा, इतना तो क्लियर है। बाकी यहाँ पे क्या देख रहा है, पारा बोल रहा है, क्या बोल रहा है, पारा। अब पारा करने का मतलब है कि एक ऊपर होगा तो एक कहाँ होगा, नीचे जुड़ा होगा। अरे इसके रिस्पेक्ट में बोलो तभी ये पारा, इसके रिस्पेक्ट में बोलो तभी ये पारा, इतना तो क्लियर हो जाता है। बाकी देखो पारा पोजीशन में क्या क्या लगा हुआ है, एक लगा है तुम्हारा सी एल और एक तरफ क्या लगा हुआ है तुम्हारा C H two, C H और सी एच थ्री, दो को लगा हुआ है। इसका मतलब यहाँ पे तुम्हारा क्या हो जाएगा, यहाँ पे सी एच टू है और फिर यहाँ पे क्या है सी एच और यहाँ पे सी एच थ्री के है दो गो, मतलब एक गो यहाँ पे सी एच थ्री हो जाएगा और एक गो यहाँ पे सी एच थ्री होगा। क्या क्लियर हो गया यहाँ पे स्ट्रक्चर्स? तो इस तरह से देख करके हम लोग इसका स्ट्रक्चर्स पहले भी बनाना सीख चुके थे, तो अभी भी यहाँ पे बता दिया जा रहा है ताकि कंफ्यूजन ना हो। अब इसका क्या करना है, नाम लिखना है।
अब देखो यहाँ पे सबसे पहले देख रहे हैं ये छह गो कार्बन है और ये का, कितना कार्बन का है, तीन कार्बन का है लॉन्गेस्ट चेन। तो अभी इसको मेन ब्रांच मत, मतलब कि मेन चेन मत मानना। हाँ कब मानते, जब इसमें हम लोग को क्या आ जाता, फंक्शनल ग्रुप आ जाता तब। जैसे यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप लगा है, गलती से इस सब चेन में कहीं भी लग जाता तब फिर ट्रीट करते किसको, इसी को चेन को हम लोग मेन चेन मानते। लेकिन अभी लगा है किसमें, बेंजीन में लगा है डायरेक्टली, तो बेंजीन को ही अभी क्या करेंगे, मेन चेन मानेंगे। बाकी ये सब जो है इसको हम लोग कैसा ट्रीट करेंगे, ब्रांच के जैसा। समझ में आ गया यहाँ तक? तो जैसे पहले लिखते थे उसी तरह से। अब देखो इसमें ऑर्थो और मेटा पारा भी यूज कर सकते हैं वर्ड, यार नहीं तो डायरेक्टली हम लोग वन टू थ्री फोर ऐसे करके यूज कर सकते हैं। अब देखो सबसे पहली बात कि किधर से तुम नोमेनक्लेचर दोगे, यहाँ पे इसमें भी वन दे सकता है, इसमें भी वन दे सकता है, अरे दे सकता है ना, लेकिन फिर भी देख रहा है कि इसका नोमेनक्लेचर वगैरह लिखोगे तो मिथाइल वगैरह ये सब भी आएगा, क्योंकि इसका पहले ब्रांच का लिखेगा तो उसमें मिथाइल ये सब आ जाएगा। बाकी यहाँ पे तुम्हारा क्या आ जाता है, सी से, तो ये सी से यूज होगा। और यहाँ पे अगर प्रोपाइल भी देख रहा है तो पी से यूज हो रहा है, मिथाइल में एम से यूज हो रहा है, तो इसी चलते इसका नोमेनक्लेचर में यहाँ पे हम लोग वन पोजीशन नहीं देंगे, बल्कि यहाँ से स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ से वन टू, यहाँ से थ्री और फोर, तो फोर पोजीशन पे आ जाएगा। और सबसे पहले देख रहे हैं ये सी एल है, तो सी एल का नाम पहले भी तुम लिखेगा, तो इसी चलते इसका नोमेनक्लेचर जो लिखेगा यहाँ पे लिखेगा वन पे तुम्हारा क्या हो जाएगा, क्लोरो हो जाएगा। बाकी यहाँ पे फोर पोजीशन पे जैसे आएगा, यहाँ पे हम लोग को कॉम्प्लेक्स ब्रांच बन रहा है, और उसमें भी देख रहे हैं तो यहाँ पे हो जाएगा तुम्हारा वन डैश, यहाँ हो जाएगा टू डैश और यहाँ पे हो जाएगा थ्री डैश। टू डैश में फिर एक ब्रांच था, तो टू डैश के लिए यहाँ पे फिर लिखेंगे कि टू डैश में तुम्हारा क्या है, मिथाइल है, तो यहाँ पे मिथाइल हो जाएगा। बाकी लॉन्गेस्ट चेन कितना कार्बन का है, तीन कार्बन, तीन कार्बन के लिए क्या हो जाएगा यहाँ पे, प्रोपाइल हो जाएगा। अरे इससे पहले भी हो चुका है, इसमें घबराना नहीं। तो ये कंप्लीट हो गया तुम्हारा कॉम्प्लेक्स ब्रांच का। बाकी यहाँ पे देख रहे हैं बेंजीन है तो बेंजीन लिख देंगे, समझ में आ गया ना? अरे कैसे नंबरिंग दिए ये समझ में आया ना कि क्या है, इसको वन दिए, इसको क्या है फोर दिए, क्योंकि इसका नाम में देख रहा है कि एम से शुरू हो रहा था, इसमें देख रहा है सी में, देने का तो यहाँ से भी वन दे सकता था और ये फोर हो जाता, लेकिन किसको वन दिए, जो हम लोग को लेटर में देख रहा है, क्योंकि जब दोनों हम लोग इक्वल पोजीशन पे आ जाता है तो उसमें डिसाइड होता है अल्फाबेटिकल ऑर्डर से। जैसे यहाँ पे देख रहे हैं सी से है और यहाँ पे एम से है, तो कौन पहले आएगा, सी, तो सी से देख लिए। क्लियर है यहाँ तक? बाकी किसको मेन चेन मानते हैं, किसको हम लोग ब्रांच मानते हैं, ये भी समझ में आ गया। फंक्शनल ग्रुप आएगा तो वहां पे थोड़ा सा कहानी चेंज होता है इसी चलते, ठीक है ना। अरे ये वाला कंफ्यूज मत होना, ये वाला इसके लिए है, समझ में आया? तुम पता नहीं कि यहाँ से सोचना नहीं कि वो अलग है सो। बाकी इसका देखो, ठीक है। अब इसमें तुम क्या खुद से लिख सकते हो क्या इसका नाम, जैसे यहाँ पे तुम इसका देख लिया कि पारा पोजीशन था, पारा पोजीशन पे दिखा दिया, अभी क्या चीज दिख रहा है, मेटा पोजीशन पे, तो अभी कहाँ पे दिखाना है, यहाँ पे दिखाना पड़ेगा। तो इसको मेटा पोजीशन में क्या इसका स्ट्रक्चर नहीं बनाना सकेगा। और देख रहा है कुल मिला के सेम तो है, देखो यहाँ पर C H two C H, C H two C. अरे एच इसी चलते हट गया क्योंकि यहाँ पे तीन गो है, समझ में आया? तो ये इधर भी सेम इधर भी सेम, बाकी इधर सी एल तो इधर भी सी एल था, बशर्ते यहाँ पे पारा था, यहाँ पे क्या हो गया मेटा, बाकी सेम ही चीज तो हो जाएगा, स्ट्रक्चर्स भी सेम बनेगा, बाकी यहाँ पे तुम नामकरण खाली थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, समझ में आ गया? उसमें भी कॉम्प्लेक्स ब्रांच यही आएगा, ये वाला भी तुम्हारा यही होगा, बस यहाँ पे पोजीशन चेंज हो जाएगा, जैसे यहाँ पे वन हो जाएगा, यहाँ पे तुम्हारा थ्री हो जाएगा, समझ में आया? बाकी सब कुछ सेम हो जाएगा, तो इसको तो खुद ही बना सकता है। एक और कंपाउंड तुम्हारे सामने लिख देते हैं, हालांकि इतना पहले बना लो उसके बाद फिर आगे बात करें, इतना पहले लिख लो। देखो ये वाला जो क्वेश्चन था इसमें बहुत सारा कंफ्यूजन है, ठीक है, तुम लोग खुद से अपने अपने से ट्रैक कर लिया होगा, नाम लिखने में बड़ी तकलीफ हो रहा है। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, जब भी ऑर्थोमेटा पारा जो लिखा रहता है ये सब, ठीक है, अब इसमें देखते हैं कि बेंजीन तुम्हारा कहाँ है, तो बेंजीन तो यहाँ पे है, लेफ्ट साइड और इधर राइट साइड देखना, ठीक है, तो यही दो को क्या लगा होगा उसमें जुड़ा होगा, तो ये बेंजीन है भैया, तो बेंजीन के लिए हम लोग बेंजीन पहले छाप लेते हैं, ये हो गया तुम्हारा बेंजीन। अब बेंजीन में देख रहे हैं कौन सा पोजीशन बोल रहा है, मेटा। अब मेटा कहने का मतलब एक यहां बोलेगा और एक यहां बोलेगा, इसके रिस्पेक्ट में बोलो तो ये मेटा, इसके रिस्पेक्ट में बोलो तो ये मेटा, ठीक है। अब देख रहे हैं मेटा पोजीशन पे लग रहा है, तो कार ये जो बेंजीन है, बेंजीन में एक तरह तुम्हारा क्या लगा है, C H two C L लगा है, मतलब सी एल यहाँ पे मत जोड़ना, यहाँ पे जोड़ेगा क्या चीज, सी एच टू और क्या जोड़ेगा, सी एल जोड़ेगा। बाकी एक और तरफ जो जोड़ा है वो क्या जोड़ा है, तो जोड़ा है यहाँ पे सी एच टू, फिर कार्बन है और इसमें तीन को सी एच थ्री है, तो यहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पे हो गया और यहाँ पे हो जाएगा सी एच थ्री, ठीक है। अब रही बात इसका नोमेनक्लेचर लिखने का, तो नोमेनक्लेचर में अभी कुछ समय पहले ही बताएं कि अगर हम लोग बेंजीन के अलावा देखता है, जैसे यहाँ पे कार्बन का चेन, जैसे फंक्शनल ग्रुप यहाँ पे देख रहा है, तो फंक्शनल ग्रुप यहाँ पे देखा कहाँ पे लगा हुआ है, अरे इस वाला कार्बन पे। तो जैसे तुम लोग को बताया था कि फंक्शनल ग्रुप अगर ओपन चेन में लग जाएगा तो वही तुम्हारा मेन मेन चेन कहलाएगा। लेकिन इस वाला केस में अगर मान के चलो इसको तुम लेकर के चलोगे मेन चेन, तो देख रहा है कि ये तुम लोग को एक ब्रांच बन जाएगा, ब्रांच के अंदर भी तुम्हें क्या मिल रहा है, ब्रांच मिलेगा। और ब्रांच कैसा मिल रहा है, ये तो पहले से ही कॉम्प्लेक्स ब्रांच है। अरे कॉम्प्लेक्स ब्रांच है ना, ब्रांच के अंदर ब्रांच रहता तब उसको बोलते थे कॉम्प्लेक्स ब्रांच। अभी देख रहा है ब्रांच है और उसके अंदर क्या मिल गया, कॉम्प्लेक्स ब्रांच मिल गया, समझ में आ गया। तो इसको लिखने का उस तरह से भी लिखा जा सकता है नाम, लेकिन वैसा लिखने में यहाँ पे क्या हो जाएगा, पेचीदा हो जाएगा, समझ में आ रहा है। मतलब ब्रैकेट हम लोग को डबल डबल देना पड़ेगा, जो कि जनरली हम लोग को वैसा नहीं मिलता है। जैसे देखिएगा ना कंपाउंड, जैसे मान के चलो इसका नाम लिखने जाता है, वन लिखता है यहाँ पे, ठीक है, वन पोजीशन पे तुम्हारा क्या मिल गया, ब्रांच मिल गया, अरे मिलन ब्रांच, ये सब क्या हो जाएगा तुम्हारा, अरे ब्रांचेन हो जाएगा, और उसके अंदर तुम्हारा ब्रांच मिल रहा है, मतलब ये कॉम्प्लेक्स ब्रांच हो जाता। तो अभी देखो इसका नामकरण लिखता, फिर देख रहे हैं यहाँ पे वन पोजीशन हो जाता, यहाँ पे टू पोजीशन, यहाँ पे क्या हो जाता, थ्री पोजीशन। तो अभी अगर इसका नामकरण लिखेगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन पे तुम्हारा हो जाएगा क्लोरो, अरे यही चिन्ह हो जाता, वन पे तुम्हारा क्या हो जाएगा, क्लोरो। अब यहाँ पे देख रहा है वन ए पोजीशन पे तुम्हारा क्या है, इतना सारा कुछ है, मतलब फिनाइल है, ठीक है। अभी फिनाइल के बाद भी तुम्हारा क्या है, तुम्हारा ब्रांच है, तो ये तुम्हारा पहले ब्रांच आ जा रहा है और इसके अंदर भी तुम्हारा वो चीज आ रहा है। मतलब यहाँ पे देखेगा तो ये कॉम्प्लेक्स ब्रांच कितना पे है, वन पोजीशन पे था। तो यहाँ पे तुम क्या लिखता, सबसे पहले वन लिखता, अरे लिखता ना वन। उसके अंदर फिर देख रहा है कि इसके अंदर तुम्हारा कहाँ है, थ्री पोजीशन पे है, मतलब यहाँ पे क्या लिखता, थ्री डैश लिखता, जैसे यहाँ पे डैश नहीं लगेगा तो यहाँ पे थ्री डैश लिखेगा। अब थ्री डैश में भी देख रहा है तो यहाँ पे थ्री डैश जैसे करता, ये डायरेक्टली यहाँ पे चलता तो ये वन डबल डैश हो जाता। अरे कुछ अलग से दिखाना पड़ता ना, तो इसको वन डबल डैश मानते, इसको टू डबल डैश मानते और इसको क्या मानते, थ्री डबल डैश मानते। तो ये एक और हम लोग को ब्रांच हो गया, तो ब्रांच हुआ ना। तो यहाँ पे फिर से हम लोग क्या लिखते, ब्रैकेट लिखते, तो यहाँ पे स्मॉल कर दो और इसको क्या कर दो, थोड़ा मंझला वाला ब्रैकेट कर दो। तो यहाँ पे तुम क्या लिखता, तो इसके लिए फिर देखता है यहाँ पे टू डैश पे है, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, टू डबल डैश, और यहाँ पे क्या चाहिए, टू डबल डैश, और ये दोनों में तुम्हारा क्या है, मिथाइल लगा है, तो उसके लिए क्या लिखते, डाई मिथाइल लिखते। समझ में आ रहा है। उसके बाद देख रहे हैं लॉन्गेस्ट चेन कितना कार्बन का है, तीन कार्बन, तीन कार्बन के लिए क्या लिखते हैं हम लोग, प्रोपाइल लिखते। तो ये तो हो गया सिर्फ ई वाला, इसका बात हो गया, बाकी ई वाला ब्रांच भी बचले है। ई वाला ब्रांच के लिए तुम क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, फिनाइल बोल रहे हैं, अरे फिनाइल हो जाएगा, तो यहाँ पे तुम्हारा क्या हो जाएगा, फिनाइल हो जाएगा। अब ये ब्रैकेट बंद, मतलब समझ रहे हैं कैसे हम लोग लिखते हैं, कॉम्प्लेक्स के अंदर भी अगर कॉम्प्लेक्स रहा तो, तो इस तरह से नाम लिखे। बाकी देख रहे हैं तुम्हारा मेन चेन कौन था, एगो कार्बन का, और एगो कार्बन के लिए क्या लिखते हैं, मीथेन लिखते हैं। तो ये हो जाता उसका नाम, अगर लिखने जाता तब, अरे ऐसा भी तो लिख सकते हैं ना, तो लिख सकते हैं क्योंकि यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप है तो इसको मेन चेन मान लेते हैं। और उस तरह से चलोगे तो देख रहा है पहले ब्रांच है और ब्रांच के अंदर तुम्हारा आ गया कॉम्प्लेक्स ब्रांच, तो कॉम्प्लेक्स ब्रांच को लिख रहे हैं और वो किसी के अंदर फिर ब्रांच में आया, जो कि ये पूरा पूरी क्या है तुम्हारा कॉम्प्लेक्स के अंदर भी कॉम्प्लेक्स ब्रांच के जैसा ट्रीट किया। तो कैसे नंबरिंग दिए तो नंबरिंग समझ में आया ना, तो ये हो गया उसका नाम। और इसका सेकेंड जो हम लोग को फिर से लिखते हैं, जैसे इसी स्ट्रक्चर को फिर बना लेते हैं, तो इसका दूसरा तरीका से भी इसका नामकरण लिखा जाता है। अगर इस तरह का कंडीशन हो गया तो उसमें फंसना नहीं है, इस तरह से लिखने का ऐसा भी लिख सकता है, अगर लिखना है तो इस तरह से भी लिखा जा सकता है। सी एच टू और यहाँ पे सी एल था, यहाँ पे तुम्हारा क्या है, सी एच टू, यहाँ पे कार्बन, यहाँ पे है तुम्हारा सी एच थ्री, यहाँ भी है सी एच थ्री, यहाँ पे है सी एच थ्री। तो देखो जब इस तरह से देखा कि इसको अगर मेन चेन मानते हैं तो ब्रांच के अंदर फिर कॉम्प्लेक्स ब्रांच, तो इस तरह से जब आएगा तो उस कंडीशन पे हम लोग क्या रहता है ना, बेंजीन को ही क्या मान लेते हैं, मेन चेन मान लेते हैं। किसको मान लेते हैं, बेंजीन को। अब इसके अनुसार से सभी को क्या करते हैं, ट्रीट करते हैं। तो इसके अनुसार से करोगे तो अब यहाँ पे देखो इसका नाम लिखने जाओगे, इसका नाम लिखने जाओगे तो ये क्या हो जाएगा, क्लोरोमिथाइल हो जाएगा। अरे ब्रांच हो जाएगा ना ये, जैसे अभी इसको करेगा तो ये क्या हो जाएगा, ब्रांच के जैसा ट्रीट करेगा, और ये भी हम लोग को क्या हो जाएगा, ब्रांच के जैसा ट्रीट करेगा, क्योंकि अभी जो मेन चेन मान रहे हैं वो किसको मान रहे हैं, बेंजीन। देखो इस तरह का केस आ जाएगा तब, तब मानना है किसको, बेंजीन को। समझ में आ रहा है ना मेन चेन। अब यहाँ पे नाम लिखने जाएगा तो नंबरिंग कहाँ देगा, इसको वन देगा कि इसको वन देगा। यहाँ पे देख रहा है डाई मिथाइल ये सब यूज होने लगेगा। शुरू होगा क्या चीज से, डी से। क्या चीज शुरू होगा, डी से। और इसका नाम लिखोगे तो सी से यूज होगा, क्लोरोमिथाइल। अरे सी से नहीं यूज हो रहा है, तो सी पहले आएगा डी आएगा, सी आएगा पहले। तो यहाँ पे हम लोग नंबरिंग देंगे तो यहाँ पे हो जाएगा वन टू और थ्री। तो इसका नामकरण लिखता तो इसमें हो जाता वन पे तुम्हारा क्या हो जाएगा, क्लोरो हो जाएगा, और एक कार्बन का चेन था तो उसके लिए क्या लिखता, मिथाइल लिखता। ये वाला ब्रांच का नाम लिख लिया। बाकी इसमें चलोगे तो उसके लिए तुम्हें क्या लिखना पड़ता, थ्री लिखता। अरे लिखता ना थ्री, तो यहाँ पे देखो थ्री लिखता और थ्री पे तुम्हारा क्या है, फिर यहाँ देखो वन डैश टू डैश और यहाँ थ्री डैश, तो टू डैश टू डैश पे है तो यहाँ पे क्या लिखता, टू डैश टू डैश और यहाँ पे क्या लिखता, डाई मिथाइल लिखता। और तीन को कार्बन का है तो उसके लिए क्या लिखोगे, प्रोपाइल लिखोगे, इतना लिखता। तो ये वाला ब्रांच का नाम लिख लिया, इसका भी नाम लिख लिया। बाकी ये देख रहा है बेंजीन है, तो बेंजीन है तो उसको क्या लिखता है तुम, सिर्फ बेंजीन लिखता। समझ में आ रहा है। अरे बेंजीन को भी एक्सपेंड करना चाहता है तो लिख दो कि वन थ्री, फिर कहाँ फाइव पोजीशन पे हेक्सा हो जाता, होता ना हेक्सा, तो वैसे करके उसके बाद फिर ट्राई इन हो जाता है ऐसे करके। जैसे उसका नामकरण लिखता तो क्या हो जाता, सबसे पहले हेक्सा लिखता, जैसे बेंजीन को तोड़ता था सबसे पहले तो साइक्लो लिखता, क्या चीज लिखता, साइक्लो, फिर हेक्सा लिखता, क्या कि छह को कार्बन क्या था, है कि नहीं। और फिर वहां पे देख रहे हैं तीन पोजीशन पे है, मतलब कहाँ कहाँ वन, फिर यहाँ पे थ्री और फाइव पोजीशन पे, और तीन है तो इसी चलते क्या लिखते हैं यहाँ पे ट्राई, और डबल बॉन्ड है इसी चलते क्या लिखते हैं ई एन ई लिखते हैं, ऐसे लिखते हैं। लेकिन इतना ना लिख करके डायरेक्टली हम लोग क्या लिखते हैं, बेंजीन लिखते हैं, खत्म कहानी। तो देखा इसका नोमेनक्लेचर एगो ये हो गया और एगो ये हो गया, दोनों का कहानी समझ में आ गया। ऐसा लिखने जाता है थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट होता है, कहाँ पे, यहाँ पे करने का, लेकिन ऐसा लिखा जा सकता है, इसको इग्नोर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे लग गया हम लोग को फंक्शनल ग्रुप, तो इसको हम लोग क्या करते हैं, मेन चेन मान करके चलते हैं। तो एक इसका इस तरह से लिख लेना और इसी फॉर्मूला का एक स्ट्रक्चर से ये वाला बना लेना और उसका नोमेनक्लेचर ऐसे लिख देना, ठीक है। तो जो सुविधा लगता है उसको लिख लेना। चलो इतना लिख लो।
चलो यहाँ पे तीन को यहाँ पे एग्जाम्पल लिया गया है, ठीक है। इसको तुम लोग खुद से ट्राई करो कि इसका स्ट्रक्चर्स भी बनाने का और साथ ही साथ इसका नाम लिखने का, ठीक है। उम्मीद है कि तुम लोग वीडियो रोक लिया होगा और इसको अच्छा तरीके से खुद से बनाने की प्रयास किया होगा, ठीक है। चलो हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले देखो इसका स्ट्रक्चर्स बनाना है, ठीक है। मेन तो मकसद है हम लोग स्ट्रक्चर्स को बनाना। अगर सही स्ट्रक्चर्स हम लोग बना लेते हैं तो इसका नाम भी हम लोग बहुत ही आसानी तरीका से लिख पाएंगे, ठीक है। तो देखो सबसे पहले देख रहा है कि इसमें क्या है, यहाँ पे देख रहा है बेंजीन भी यूज है, पारा पोजीशन भी यूज है और यहाँ पे हॉल टू भी है, फिर इधर देख रहा है इस तरह से कार्बन कार्बन ऐसे करके, ठीक है। तो ये हम लोग को कैसे इसका स्ट्रक्चर्स बनाएंगे, बहुत ज़्यादा स्टूडेंट इसको बना नहीं पाता है, ठीक है। तो देखो हम लोग इसको सही स्ट्रक्चर्स कैसे बनाएंगे। सबसे पहले यहाँ पे देखो ये जो कार्बन है क्या लगा हुआ है यहाँ पे, सी एच थ्री है, तो यहाँ पे सी एच थ्री लिखेंगे, कोई दिक्कत तो नहीं होना चाहिए। बाकी उसके साथ क्या जुड़ा हुआ है, कार्बन जुड़ा हुआ है, तो यहाँ पे कार्बन को लिख देंगे, यहाँ तक भी कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, ठीक है। अभी जानता है कि ये कार्बन हम लोग को चार गो बॉन्ड बनाएगा, कितना बनाएगा, चार गो बॉन्ड। अभी देख रहे हैं इस कार्बन के बाद ये लगा हुआ है, मतलब ये वाला जो ग्रुप लगा है वो किस में लगा रहेगा, तुम्हारा इस कार्बन के चेन में ही लगा हुआ रहेगा। अब देखो इधर से इसको अगर छोड़ भी देते तो ये वाला कार्बन के बाद कौन वाला जुड़ेगा, तुम्हारा सी एच जुड़ेगा, फिर उसके बाद तुम्हारा क्या जुड़ेगा, सी एच थ्री, और ये जो ब्रोमीन है वो इसके साथ यहाँ पे जुड़ जाएगा। अब इसका जहाँ पे जोड़ना है, एक इधर जोड़ना है, एक इधर जोड़ना है, और यहाँ पे दो गो है, मतलब यही दोनों यहाँ पे जुड़ेगा। अभी देखो ये ब्रैकेट के अंदर है वो क्या कहना चाहता है, पारा पोजीशन पे तुम्हारा क्लोरीन होगा और यहाँ पे सी सिक्स एच फोर है मतलब बेंजीन होगा, मतलब कि यहाँ पे इसका जो ये दोनों तरफ बॉन्ड बन रहा है यहाँ पे तुम्हारा क्या होगा, बेंजीन होगा, यहाँ पे क्या होगा, बेंजीन होगा। उसी तरह से यहाँ पर भी तुम्हारा क्या होगा, बेंजीन होगा। समझ में आ गया? तो ये हो गया तुम्हारा बेंजीन, ये हो गया तुम्हारा बेंजीन। अब जबकि यहाँ पे क्या बोल रहा है, पारा पोजीशन पे तुम्हारा क्या है, सीएल है, मतलब पारा पोजीशन पे क्या जोड़ना है, क्लोरीन को जोड़ना है, मतलब ये इसके रिस्पेक्ट में पारा कौन हो जाएगा, ये वाला पोजीशन हो जाएगा, तो यहाँ पे तुम्हारा क्या जोड़ना है, क्लोरीन जोड़ना है। उसी तरह से इसके रिस्पेक्ट में तुम्हारा क्लोरीन कहाँ चल जाएगा, यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, क्लोरीन लिखेंगे। तो ये था इसका सही स्ट्रक्चर्स कि कैसे हम लोग इसका एक्सपैंड करके यहाँ पे कैसे मतलब उसका हम लोग क्या करेंगे, स्ट्रक्चर्स को बनाएंगे। जब तक हम लोग स्ट्रक्चर्स को सही नहीं बनाएंगे तब तक हम लोग उसका नोमेनक्लेचर भी सही से नहीं बना सकते हैं, ठीक है। तो ये था उसका नोमेन, मतलब कि कैसे उसका स्ट्रक्चर्स बनाएंगे। सो अब चलो इसका नोमेनक्लेचर लिखते हैं। सबसे पहले देखो अगर यहाँ पे देख रहा है कि ये जो यहाँ पे देख रहा है ओपन चेन, यहाँ पर भी तुम्हारा ब्रोमीन लगा है, मतलब हैलोजन ग्रुप लगा हुआ है, तो उस कंडीशन पर यहाँ पे देख रहा है तुम्हारा क्या है, बेंजीन बेंजीन दो तरह से है। तो अगर मान के चलो एक बेंजीन रहता तब उसको हम लोग लॉन्गेस्ट चेन मान करके चल सकते थे, उसको मेन चेन मान करके चल सकते थे। लेकिन अभी तुम्हारे पास दो दो को जब इस तरह से आ जाता है तो उसको हम लोग क्या करेंगे, ब्रांच के जैसा ट्रीट करेंगे। तो यहाँ पे देखो काउंटिंग करेंगे, जो लॉन्गेस्ट चेन होगा वो तुम्हारा लॉन्गेस्ट चेन क्या होगा, यही चीज तुम्हारा लॉन्गेस्ट चेन हो जाएगा, ये तुम्हारा ब्रांच हो जाएगा, और ये सब जो है वो तुम्हारा क्या बन जाएगा, कॉम्प्लेक्स ब्रांच बन जाएगा। कोई दिक्कत तो नहीं होना चाहिए। अब रहा बात नंबरिंग, तो नंबरिंग करने जाओगे अगर इधर से करोगे तो तुम्हारा पोजीशन देख रहा है कि वन टू, तो तुम्हारा क्या मिलेगा, टू पे ब्रांच और थ्री थ्री पे दो को ब्रांच, कहाँ मिलेगा, थ्री थ्री पे। और अगर इधर से काउंटिंग करेगा तो दो और दो पे दो को ब्रांच और एक तीसरा पे, टोटल जोड़ के देखो तो तीन तीन छः और दो आठ, और इसमें जोड़ के देखो चार और तीन कितना हो जाएगा सात। तो सामने कौन पड़ा, ये वाला, मतलब इधर से नंबरिंग करेंगे तो इधर से हो जाएगा तुम्हारा वन टू थ्री और इधर से फोर। अब इसको क्या करना है, नोमेनक्लेचर हम लोग को लिखना है, स्टार्ट करना है। अब देखो कैसे हम लोग करेंगे, नंबरिंग तक भी बना लिए, स्ट्रक्चर्स भी बना लिए। अब सबसे पहले देखो कि इसका नाम जो यहाँ पे देख रहा है, इसका देखोगे और इसका देखोगे, ये दोनों का दोनों तो सेम है और सेम है साथ ही साथ, और इसका अगर सिर्फ नाम को देखने जाओगे तो कितना पोजीशन हो जाएगा तुम्हारा, टू पोजीशन पे। और यहाँ पे देख रहा है इसके अनुसार देखेगा तो यहाँ पे वन हो जाएगा, यहाँ पे टू हो जाएगा, यहाँ पे थ्री हो जाएगा, यहाँ पे फोर हो जाएगा। मतलब कि जो तुम्हारा ब्रांच है वो कहाँ पे तुम्हारा है, चार पोजीशन पे। तो यहाँ पे क्या लिखोगे, चार पे तुम्हारा क्या हो जाएगा, क्लोरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा, चार पोजीशन पे क्लोरो। और ये बेंजीन के लिए जब ब्रांच होता है तो उसका क्या यूज करते थे, फिनाइल यूज करते थे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फिनाइल हो जाएगा। क्या हो जाएगा, फिनाइल। तो ये हो जाएगा इसका नामकरण। और इसी तरह से तुम्हारा एक और है, एक और है, तो उसका भी नाम तो इसी तरह से होगा। तो अभी देख रहा है इसमें जो स्टार्ट हो रहा है लेटर, वो कौन सा लेटर से स्टार्ट हो रहा है, सी से हो रहा है। क्या चीज हो रहा है, सी से। बाकी यहाँ पे देखो ई वाला ब्रांच को, तो ये जो स्टार्ट होगा ब्रोमीन, ब्रोमीन के लिए क्या लिखते थे, ब्रोमो, मतलब बी से स्टार्ट होगा। मतलब जो ब्रांच का नाम लिखेंगे पहले इसका लिखेंगे, तब फिर ये कॉम्प्लेक्स ब्रांच का नाम लिखेंगे। तो इसका जब ओवरऑल पूरा अगर स्ट्रक्चर मतलब कि नाम लिखना स्टार्ट करोगे तो इसका जो नाम हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, सबसे पहले देख रहे हैं थ्री पोजिशन पे तुम्हारा क्या हो जाएगा, क्लोरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा, थ्री पोजीशन पे क्लोरो। अब देख रहा है ये जो कॉम्प्लेक्स ब्रांच है उसका नाम तो लिख लिया, और ऐसा ऐसा तुम्हारा केक है, दुग है, और दुग है तो दूसरा और दूसरा पोजीशन पे। और जानता है कि कॉम्प्लेक्स ब्रांच जब भी हम लोग लिखते हैं तो उस दौरान उसमें हम लोग दो रहेगा तो उसके लिए बीस लिखते हैं, तीन गो रहता है तो उसके लिए ट्राइस लिखते हैं, अगर चार रहेगा तो टेट्रा किस लिखते हैं, ये सब लिखते थे। तो यहाँ पे देख रहा है दूसरा दूसरा पोजीशन पे है, कहाँ कहाँ है, दूसरा और दूसरा पोजीशन पे तुम्हारा दो गो ब्रांच है, वो भी कॉम्प्लेक्स ब्रांच है, तो उसके लिए हम लोग क्या लिखेंगे, बीस लिखेंगे। क्या लिखेंगे, बीस। अब यहाँ पे ब्रैकेट, और ब्रैकेट के अंदर तुम्हारा क्या हो गया, देखो फोर है, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्लोरो हो जाएगा, और वहां पे क्या हो जाएगा, फिनाइल हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया उसका कॉम्प्लेक्स ब्रांच का नाम।
अब ये सारा कुछ हो गया। अब लॉन्गेस्ट चेन, लॉन्गेस्ट चेन कितना कार्बन का है, चार कार्बन का। तो चार कार्बन के लिए वर्ड रूट क्या लिखते थे हम लोग, तो ब्यूट लिखते थे। क्या लिखते थे, ब्यूट। अब सिंगल बॉन्ड है, इसी चलते उसको क्या लिखेंगे, ए एन ई लिखेंगे। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, तो थ्री क्लोरो टू टू बीस और फोर पे तुम्हारा क्या होगा, क्लोरोफिनाइल हो जाएगा और ब्यूटेन होगा। तो ये रहा इसका नोमेनक्लेचर। उम्मीद है तुम्हें अच्छा तरीके से समझ में आ गया होगा। अगर थोड़ा सा भी दिक्कत है तो थोड़ा सा वीडियो को थोड़ा सा पाँच दस सेकेंड फिर से पीछे करो और फिर इस, जितना चीज़ यहाँ पे बताएं उसको फिर से सुनने की प्रयास करो, सारा कुछ तुमको समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलो अब बात करते हैं इसका, इसका स्ट्रक्चर कैसे बनाओगे। तो इसमें देखो सबसे पहले कार्बन का चेन बनता है। क्या चीज बनता है, कार्बन का चेन। तो कितना कार्बन है यहाँ पे, एक गो दो गो कार्बन है, तो दो गो कार्बन है तो यहाँ पे देख लो, यहाँ पे सी एच है और ये कार्बन क्या चीज जुड़ा होगा, कार्बन, ऐसे करके। अब ये फ्लोरीन है दो गो, तो फ्लोरीन दो गो इस पे जुड़ा होगा, एक गो और एक गो दो गो। देखो इस कार्बन का चार गो बॉन्ड हो गया, एक गो दो गो, एक गो हाइड्रोजन के साथ तीन गो और एक गो कार्बन के साथ चार गो हो गया। अब इस वाला कार्बन के साथ तुम्हारा देखो तीन तीन गो है, एगो ब्रोमीन क्लोरीन फ्लोरीन, ऐसा कभी मत जोड़ देना कि यहाँ पे ब्रोमीन जोड़ देगा, यहाँ पे क्लोरीन जोड़ देगा, यहाँ पे फ्लोरीन, ऐसा मत जोड़ना। अरे ये सब क्या है, हैलोजन है, और हैलोजन ग्रुप क्या करता है, सिर्फ एक बॉन्ड बनाता है। यहाँ पे कितना बॉन्ड बना दे रहा है, दो दो बॉन्ड बना देगा। तो ऐसा हम लोग जुड़ता नहीं है, सिर्फ यहाँ पे कार्बन कार्बन ही वैसा करके जुड़ेगा। जैसे इसका स्ट्रक्चर कैसे बनता है, एक तरफ से यहाँ पे ब्रोमीन हो जाएगा, इधर तुम्हारा फ्लोरीन हो जाएगा और इधर क्या हो जाएगा, क्लोरीन। तो ये जो यहाँ पे दिया है वो इस तरह से बोल रहा है कि कार्बन पे उन लोग तीनों जुड़ा हुआ है, समझ में आ गया। तो इसका स्ट्रक्चर ये बनेगा, क्योंकि इसका भी स्ट्रक्चर सही से अच्छा से यहाँ पे बना नहीं पाता है स्टूडेंट लोग, समझ में आ गया ना। चलो अब रहा बात कि इसका नोमेनक्लेचर लिखोगे। अब इसका नाम लिखोगे तो किधर से करोगे, देखो एक काउंटिंग करोगे यहाँ से वन टू, तो यहाँ पे देख रहे हैं वन वन पे दो गो ब्रांच आ रहा है, वन वन पे दो ब्रांच और टू टू पे कहाँ मिल जाएगा, तीन गो ब्रांच मिलेगा। इस तरह से अब देखो तीन तीन छह और दो कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा जोड़ने पर। अगर इधर से नंबरिंग देगा तो तीन गो ब्रांच वन वन पे आ जाएगा, तो वन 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 और टू पोजीशन पे कितना हो जाएगा, दो गो। तो अभी जोड़ो तीन और चार कितना हो जाएगा, सात हो जाएगा। अभी कितना हो जाएगा, सात। मतलब नंबरिंग किधर से करना पड़ेगा, इधर से करना पड़ेगा। तो यहाँ पे तुम्हारा क्या हो जाएगा, वन, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, टू। अब इसका नाम लिखना है, ठीक है, नंबरिंग तो हम लोग दे दिए। अब नाम लिखेंगे कैसे, तो यहाँ पे देख रहे हैं तुम्हारा फ्लोरीन फ्लोरीन तीन गो है, क्लोरीन ए गो है और ब्रोमीन क्या है, ए गो। अब जानता है ब्रोमीन के लिए ब्रोमो लिखते हैं, मतलब बी लेटर आता है तुम्हारा, क्लोरीन के लिए सी आता था और फ्लोरीन के लिए एफ आता है। पहले कौन आएगा, बी सी की एफ, पहले बी आएगा, तो पहले ब्रोमीन का नाम लिखेंगे। तो सबसे पहले देखो ब्रोमीन कहाँ कहाँ है, वन पोजीशन पे, और वन पोजीशन पे तो उसके लिए क्या लिखेंगे, वन पे तुम्हारा क्या हो जाएगा, ब्रोमो हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ब्रोमो। अब उसके बाद कौन आएगा, क्लोरीन वाला। और क्लोरीन कितना दिख रहा है, एक एक दिख रहा है, कितना पोजीशन पे, वन पोजीशन पे, तो वन पे तुम्हारा क्या हो जाएगा, क्लोरो हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक। बाकी देखो किसको लिखेंगे आप, फ्लोरीन। फ्लोरीन के है, तीन गो है, के गो है, तीन गो, और तीन कितना कितना पोजीशन पे, वन और टू टू पे, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, वन टू।
और टू पोजीशन पे, और तीन गो है तो तीन के लिए हम लोग क्या लिखते हैं, ट्राई लिखते हैं। क्या लिखते हैं, ट्राई। और फ्लोरीन के लिए हम लोग क्या लिखते थे, फ्लोरो। क्या चीज लिखते हैं, फ्लोरो लिखते हैं। क्लियर यहाँ तक? तो ट्राई फ्लोरो हो गया। अब देखो लॉन्गेस्ट चेन कितना कार्बन का है, दो कार्बन का। दो कार्बन के लिए वर्ड रूट हम लोग क्या लिखते हैं, तो हम लोग लिखते हैं ईथ। क्या लिखते हैं हम लोग, ईथ। तो ईथ लिख दिए, और सिंगल बॉन्ड है तो उसके लिए क्या लिखते हैं, ए एन ई। क्लियर है? तो ये रहा उसका नोमेनक्लेचर। तो इसी तरह से तुम्हें स्ट्रक्चर्स भी बनाना है, उसी तरह से तुम्हें क्या करना है, उसका नोमेनक्लेचर भी लिख करके निकलना है। इसको गलत करना नहीं, ठीक है। इसको खुद से एक दो बार ट्राई करोगे तुम्हें अच्छा तरीके से समझ में आ जाएगा। अब रहा बात इसका, इसमें भी क्या रहता है, मैक्सिमम बच्चा लोग कंफ्यूज हो जाता है कि कैसे स्ट्रक्चर्स बनाएंगे। स्ट्रक्चर्स देखो कैसे होगा। अभी देख रहे हैं कार्बन के ऊपर क्या लगा हुआ है, सी एल तीन गो लगा है। इसका मतलब यहाँ पे कार्बन होगा और इसमें तुम्हारा क्या लगा होगा, तीन गो सी एल सी एल यहाँ पे लगा होगा। और यहाँ पे देख रहे हैं कि ऐसा ऐसा तुम्हारा क्या होगा, तीन गो होगा, मतलब ऐसा ऐसा तुम्हारा क्या होगा, तीन गो है। और ये जो जुड़ा है वो किससे जुड़ा है, कार्बन से जुड़ा है। मतलब इस वाला कार्बन में ऐसा ऐसा, मतलब ऐसा ऐसा तीन गो जुड़ा होगा। मतलब कि ये जो कार्बन है, कार्बन में एक तरफ सीएल रहेगा और एक तीन साइड क्या चीज रहेगा, यही वाला हम लोग को पूरा कंपाउंड वहां पे जुड़ा हुआ रहेगा। मतलब इसका जो स्ट्रक्चर्स बनेगा वो इस तरह से बनेगा, ठीक है। ध्यान से देखना। यहाँ पे सबसे पहले देख रहा है कार्बन है, एक तरफ से तुम्हारा सीएल हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे जो तीन तरह है, तीनों तरफ से ये वाला जुड़ रहा है। और इसका जो स्ट्रक्चर्स बना रहा था अभी कैसा था, सीएल था, यहाँ पे सीएल और यहाँ पे सीएल, इधर भी से भी कार्बन, यहाँ पर सीएल, यहाँ पर भी सीएल और यहाँ पर भी क्या हो जाएगा सीएल। इसमें देखोगे कार्बन, यहाँ पर तुम्हारा सीएल और ऊपर भी सीएल और इधर भी सीएल। तो उसका स्ट्रक्चर हम लोग को ये बनेगा, ठीक है। अब रहा बात कि इसका नंबरिंग हम लोग किधर से करेंगे और किसको हम लोग ब्रांच मानेंगे, किसको कॉम्प्लेक्स ब्रांच मानेंगे। सबसे पहले देखो कि इधर से भी काउंट करेगा तो एक दो तीन गो कार्बन, एक दो तीन गो कार्बन, इधर से चलो एक दो तीन गो कार्बन, मतलब कहीं भी चल जाओ तुम्हारा सेम स्ट्रक्चर देखने को मिल रहा है। तो किसी को भी मान लो, जैसे हम मान लेते हैं इसको हम लोग लॉन्गेस्ट चेन मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं, लॉन्गेस्ट चेन, जिसमें से तुम्हारा ये भी ब्रांच, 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 ये भी ब्रांच और ये भी ब्रांच निकल गया। और ये जो निकला है ये हम लोग को क्या बन गया, कॉम्प्लेक्स ब्रांच बन गया। ये हम लोग को क्या बन गया है, कॉम्प्लेक्स ब्रांच निकल गया, ठीक है। अब इसका नोमेनक्लेचर लिखना है, कैसे लिखोगे? सबसे पहले देख रहे हैं यहाँ भी तीन गो है, यहाँ भी तीन गो है। उसके बाद सेकेंड में मतलब नंबरिंग कहीं से करो, यहाँ से करो, यहाँ से करो, कोई फर्क इसका पड़ेगा नहीं, तो कहीं से भी तुम नंबरिंग कर लो। जैसे यहाँ पे करते हैं वन टू और यहाँ से क्या हो जाएगा थ्री। अब टू पोजीशन पे तुम्हारा कॉम्प्लेक्स ब्रांच आ गया, तो इसका नोमेनक्लेचर क्या हो जाएगा, यहाँ पे वन डैश और वन डैश में तुम्हारा क्या आ गया, तीन गो यहाँ पे क्लोरीन।
तो सबसे पहले बताए थे कि जब भी हम लोग नोमेनक्लेचर लिखते हैं कॉम्प्लेक्स वगैरह ब्रांच रहता है उस समय, तो सबसे पहले कॉम्प्लेक्स ब्रांच का ही नाम लिख करके देख लो। जैसे कि इसका नाम लिख कर देखोगे तो कितना पोजीशन पे चल जाएगा, टू पोजीशन पे चल जाएगा, और वन वन पे तुम्हारा क्या जाएगा, वन वन और वन। इसमें तुम्हारा तीन को क्या है, क्लोरीन है, तो क्या लिखेंगे उसके लिए, ट्राई, और क्लोरीन के लिए क्या लिखते हैं हम लोग, क्लोरो लिखते हैं। क्या लिखते हैं, क्लोरो। एक वो कार्बन है तो उसके लिए हम लोग क्या लिखेंगे, मिथ, मिथाइल लिखेंगे। क्या लिखेंगे, मिथाइल लिखेंगे, ठीक है। तो ये रहा तुम्हारा कॉम्प्लेक्स ब्रांच का नाम। अब देखो यहाँ पे जो ट्राई वगैरह यूज होता था वो भी हम लोग को अल्फाबेटिकल काउंटिंग में पार्टिसिपेट करता है। मतलब यहाँ पे कौन सा लेटर से शुरू हो रहा है, टी से, ना कि सी से। क्लोरो है लेकिन उससे पहले ट्राई लग गया। जब कॉम्प्लेक्स ब्रांच में ये सब यूज होता है ट्राई वगैरह, तो वो भी हम लोग को काउंटिंग में होता था। तो यहाँ पे टी से स्टार्ट हो रहा है। तो अब यहाँ पे इन लोग में देख रहा है तो इन लोग का नाम लिखेगा सिर्फ क्लोरीन लिखेगा। अब इसमें भी तुम्हारा हेक्सा, सेप्टा या फिर तुम्हारा ट्राई, टेट्रा ऐसे यूज होगा, लेकिन सिंपल वाला जब ब्रांच रहता है उसमें हम लोग को हेक्सा ये सब जो यूज करते हैं, जैसे तुम्हारा डाई हो गया, ट्राई हो गया, तो उसको काउंट नहीं करते हम लोग अल्फाबेटिकल में। लेकिन वही डाई ट्राई तुम्हारा रहता है कॉम्प्लेक्स ब्रांच में, तो वहां पे हम लोग काउंट करते हैं। तो इसमें सिर्फ और सिर्फ क्या गिनेंगे हम लोग, क्लोरीन को। तो क्लोरीन किससे क्या चीज लिखते हैं उसके लिए, क्लोरो। तो इसका मतलब सी से स्टार्ट होगा वहां पे, और ये क्या चीज शुरू हो रहा है, टी से। तो पहले कौन आएगा, टी की पहले सी, पहले सी आएगा। तो पहले हम लोग सिंपल वाला ब्रांच का नाम लिख लेंगे। अब इसमें देखो तुम्हारा के गो सी एल सी एल है, एक दो तीन चार पाँच छः सात गो है, और इसका नंबरिंग कहाँ का है, तो देख रहा है तीन गो एक एक पोजीशन पे, तो यहाँ पे लिखेंगे क्या चाहिए, वन वन वन, और कहाँ है दूसरा पोजीशन पे भी तुम्हारा एक गो सी एल है, फिर तीसरा पोजीशन पे एक दो तीन गो है, तो यहाँ पर कितना है, तीसरा पोजीशन, तीसरा पोजीशन, तीसरा पोजीशन, टोटल कितना है, तीन गो यहाँ, तीन गो यहाँ, छह गो, और एक यहाँ सात गो, सात गो। और सात के लिए क्या लिखते थे हम लोग, सेप्टा लिखते थे। क्या लिखते थे हम लोग, सेप्टा। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, सेप्टा लिखेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे देख रहा है कि क्लोरीन है, तो क्लोरीन के लिए क्या लिखते थे, क्लोरो लिखते थे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सेप्टा क्लोरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे, सेप्टा क्लोरो हो जाएगा। ये हो गया तुम्हारा सिंपल वाला जो यहाँ पे क्लोरीन का जो ब्रांच है उसका नाम करें। अब यहाँ पे इसका कॉम्प्लेक्स वाला का यहाँ पे देख रहे हैं क्या लिखेगा, सेकेंड पोजीशन पे है, तो सेकेंड पोजीशन के लिए क्या लिखता है, यहाँ पे सेकेंड लिखता। अब यहाँ पे देखो इसका लिखने जाता नाम, अब यहाँ पे देख रहे हैं इसका नाम लिखोगे तो सबसे पहले देखो वन डैश पे तुम्हारा क्या है, तीन गो तीन गो यहाँ पे क्लोरीन है, तो उसके लिए हम लोग क्या लिख रहे थे, तो ट्राई क्लोरो मिथाइल यहाँ पे लिख रहे थे। तो यहाँ पे क्या हो जाता तुम्हारा वन पोजीशन, फिर यहाँ पे देखो वन डैश, और फिर यहाँ पे देख रहा है वन डैश, तीन गो यहाँ पे वन डैश वन डैश हो जाएगा, और उसमें तुम्हारा क्या हो जाएगा, ट्राई हो जाएगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, क्लोरो हो जाएगा। क्या हो जाएगा, क्लोरो, और यहाँ पे एक कार्बन के लिए क्या लिख रहे थे, मिथाइल लिख रहे थे। तो ये रहा तुम्हारा कॉम्प्लेक्स ब्रांच का। और यहाँ पे देख रहे हैं लॉन्गेस्ट चेन तुम्हारा कितने कार्बन का है, तीन कार्बन, और तीन कार्बन के लिए क्या लिखते हैं, प्रोप लिखते हैं, और सिंगल बॉन्ड है इसी चलते ए एन ई हो जाएगा। तो ये हो गया।
तो इतना ना, लंबा नाम तुम्हारा क्या होगा इस कंपाउंड का, ठीक है। अब यहाँ पे इसको छोटा कर सकता है, जो इसे यहाँ पे कॉम्प्लेक्स वाला हम देख रहे हैं सब, सारा का सारा तुम्हारा वैसे भी देख रहे हैं एक मिथाइल है, मतलब एक एक कार्बन का चेन है। अब उसी में तुम्हारा क्या है, तीन को क्लोरीन लगा है, तो वैसे भी कहीं भी लगा दो एक कार्बन में तो अरे वो तो वन ए पोजीशन पे आएगा ना। तो इसी चलते यहाँ पे वन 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 जो तीन बार लिखा इसको इग्नोर करके डायरेक्टली यहाँ पे खाली लिख सकता था ट्राइक्लोरोमिथाइल, ठीक है। लिखने का ऐसा भी लिख सकता है, लिखने का ये इसको मिटा भी सकता है, सिर्फ लिखेगा ट्राइक्लोरोमिथाइल तो वो भी काम चल जाएगा। लेकिन इसी तरह से लिखो कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि सभी में रूल हम लोग इसी तरह से लिखते हैं, तो हो सकता है शॉर्ट करने के चक्कर में तुम भूल जाओ, हो सकता है तुम कंफ्यूज हो जाए। इसी चलते इसमें क्या करो, सभी को जिस तरह से लिखते आ रहा है उसी तरह से लिखते चल जाओ, मिटाने का बात छोड़ो। लिख बता रहे हैं कि इस वाला हटा भी सकता है, डायरेक्टली खाली लिख सकता है ट्राइक्लोरोमिथाइल भी। क्यों? क्योंकि वहां पे जान रहे हैं कि वन ए पोजीशन पे तुम्हारा तो ब्रांच ही हो रहा है, तो वन पोजीशन पे आएगा तो उसको लिखो या ना लिखो कोई फर्क नहीं होगा। अब ऐसा नहीं कि यहाँ वाला वन है तो इसको भी हटा देंगे, ऐसा नहीं। जब एक ही पोजीशन पे अगर सभी चीज का बात करेगा तब का बात कर रहे हैं। इसमें देख रहे हैं तुम्हारा जो क्लोरीन था वन पोजीशन पे या थ्री पोजीशन पे भी है, अगर वन को छोड़ देगा तो पता कैसे चलेगा, ठीक है। तो उस कंडीशन में तुमको वन वन दिखाना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे देखो कोई और भी पोजीशन पे था नहीं, सिर्फ वन ही पोजीशन पे था, तो उसमें फर्क नहीं पड़ता, तो उसमें लिख भी सकता है हटा भी सकता है। हालांकि तुम लोग इसी तरह से लिखो ताकि तुम लोग कंफ्यूज ना हो बाद में, ठीक है। चलो, तो ये था तुम्हारा जितने भी हैलोजन के कंपाउंड था, चाहे वो बेंजीन से रिलेटेड हो, चाहे वो ओपन चेन से रिलेटेड हो, वो सारा का सारा हम लोग नोमेनक्लेचर यहाँ तक कवर कर चुके हैं। अब जो हम लोग देखेंगे वो हम लोग अल्कोहल का देखेंगे, फिर धीरे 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 फिनॉल का देखेंगे, ईथर का देखेंगे, फिर उधर एल्डिहाइड, कीटोन, कार्बोक्सिलिक एसिड देखेंगे, अमीन से सब देखेंगे, बहुत सारा चीज देखेंगे, साइनाइड वगैरह देखेंगे, आइसोसाइनाइड सब देखेंगे। तो बहुत कुछ यहाँ पे देखना है नोमेनक्लेचर। हालांकि अब इस सब जो हम लोग को बेस था वो बेस हम लोग को मजबूत हो चुका है। अब हम लोग को धीरे धीरे क्या करना है, स्पीड को बढ़ाना है, क्योंकि अब ज्यादा कुछ हम लोग को समझाना नहीं, क्योंकि बहुत सारा चीज हम लोग यहाँ पे नोमेनक्लेचर कर चुके हैं। सिर्फ उधर रूल को सीखना है और एक दो को एग्जाम्पल करते जाना है, तुम लोग खुद कहोगे हाँ अब लिखने के लिए हम लोग सीख चुके हैं, ठीक है। तो बस एक दो लेक्चर ऐसा रहेगा जो थोड़ा लंबा लंबा चलेगा, जिसमें आपको बहुत मेहनत करना पड़ेगा। उसके बाद फिर आप बहुत ही आसानी से सारे कंपाउंड का नोमेनक्लेचर लिखना सीख जाएंगे, ठीक है। तो आज हम लोग यहीं तक वीडियो को रहने देते हैं। तुम लोग से बस इतना ही रिक्वेस्ट रहेगा कि तुम अगर वीडियोस को फॉलो कर रहे हो तो इसमें तुम एक ही काम करो कि पीछे जितना कुछ पढ़ाया जा चुका है, जितना अभी देखा कि नौ लेक्चर तो पहले भी हो चुका था, तो वो सारे लेक्चर्स को पहले तुम रिवीजन करते रहो। नोट्स बनाया है, नोट्स को बार बार देखते रहना, क्योंकि देखो बार बार बता रहे हैं, फिजिकल अभी याद किया है भूल जाएगा तो बाद में फिर से उसको रिकॉल कर पाओगे। इनऑर्गेनिक में भी वैसा हो सकता है, लेकिन वही तुम ऑर्गेनिक केमिस्ट्री जब पढ़ते हो तो अभी अगर उसको रिवीजन करना छोड़ दोगे, अभी जब पढ़ रहा है तो अभी मज़ा आ रहा है, जैसे अभी इसे पढ़ा रहे तो अभी तुमको मज़ा आ रहा है, तुम खुद से बना पा रहा है, लेकिन यही चीज़ एक सप्ताह हो जाएगा तो एक सप्ताह बाद तुम भूलना स्टार्ट कर देगा, और फिर अगर उसको रिवीजन करने जाएगा उस समय, तो उस समय तुमको लगेगा कि कुछ जानते ही नहीं है, और कुछ नहीं जानते भैया मतलब तुमको फिर से स्टार्टिंग से लेक्चर्स को फॉलो करना पड़ेगा और फिर से पढ़ना पड़ेगा, तो तुम्हें क्या है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा। और तुम्हें पता तो चल रहा है कि जो पीछे का कंसेप्ट है वो आगे हम लोग को यूज होते रहेगा। और पहले इस क्लास से ही बोलते आ रहे हैं कि organic chemistry बिना पीछे के चीज़ों को पढ़े बिना तुम आगे का कंसेप्ट को नहीं सीख सकते हो, ठीक है। तो इसी चलते अभी भी समय, अभी ज़्यादा टाइम तो बीता नहीं है, तो अभी से कोशिश करो। अरे कॉपी को अगर उलट के देखो जितना नोट्स बनाया है, ज़्यादा से ज़्यादा तुम्हें 15 से 20 मिनट लगेगा और सारे कंसेप्ट को तुम फिर से रिवीजन कर लोगे। तो बस डेली ज़्यादा कुछ करना थोड़ी है, बस खाली कॉपी को उलट उलट कर खाली देखते रहो कि क्या किस में था। और नोमेनक्लेचर को जो तुम लोग को टेलीग्राम चैनल में जो वहाँ पे अपलोड कर देते हैं PDF बना करके, जिसमें हम लोग बहुत सारा कंपाउंड का वहाँ पे स्ट्रक्चर्स बना करके दे दिए, जिसको बताए थे कि उसका नोमेनक्लेचर तुम लोग लिख लेना, ठीक है। तो उसको लिखते जाना, प्रैक्टिस करते रहो। नोट्स का जो जितना क्वेश्चन ये सब जो बताते हैं, बीच बीच में डायरेक्टली सिर्फ कंपाउंड को उठाओ और उसको खुद से नोमेनक्लेचर लिख करके देखो कि क्या अभी भी तुम सही लिख पा रहा है कि नहीं लिख पा रहा है। फिर उसका आंसर को मैच करो, गलत होगा तो फिर देखो कि आखिर क्या गलत हो गया, क्या तुम मिस्टेक किया। तो इस तरह से खुद को एनालाइज कर पाओगे। तुम मेरे सामने तो हो नहीं कि मैं तुम्हें हाथ पकड़ करके वहाँ पे सारा कुछ करवा दूँ, ऐसा तो पॉसिबल है नहीं। तो तुम जहाँ भी हो तुम थोड़ा सा अपनी तरह से एफर्ट जरूर डालना, ठीक है, क्योंकि जितना तुम मेहनत करोगे उतना ही तुम्हें आगे चल के फायदा होने वाला है। क्योंकि अभी तो स्टार्टिंग है organic chemistry का, अभी बहुत कुछ देखना बाकी है, अभी रिएक्शंस वगैरह है, बहुत कुछ अभी जीओसी सब पढ़ना बाकी ही है। तो वो सारा चीज़ जब आएगा तो उसमें और भी रिविजन के हम लोग को रिक्वायरमेंट होगा। तो अभी से धीरे धीरे आदत लगा लो कि हम लोग को पढ़ना पूरा पड़ेगा ही, समझ में आ गया। तो पढ़ना स्टार्ट कर दो, ज़्यादा नहीं, बस आधा घंटा 20 मिनट बस इतना सिर्फ मेरे सब्जेक्ट में टाइम दे दोगे तुम्हें पूरा कवर हो जाएगा। क्योंकि 90% तुम्हें तो हम यहाँ लेक्चर्स के दौरान ही पूरा समझा देते हैं, बस घर में सिर्फ तुमका क्या काम, काम करना वहाँ पे करना है, सिर्फ और सिर्फ रिवीजन करना है। रिवीजन कर दोगे सारा कुछ कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग को पूरा एलेवेंथ क्लास का जितना भी है, चाहे वो जैक बोर्ड के लेवल हो, चाहे वो CBSE लेवल हो, चाहे वो CUET लेवल हो, चाहे वो हम लोग JEE हो, चाहे वो NEET हो, हम लोग हर एक लेवल का यहाँ पे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करेंगे और हर एक एग्जाम का यहाँ पे प्रिपरेशन करेंगे, ठीक है। तो इसके लिए कोई भी दिक्कत नहीं लेना कि हम लोग को क्या होने वाला है, टाइम पे सारा सिलेबस हम लोग को कवर हो जाएगा। अभी ट्वेल्थ तो स्टार्ट नहीं हुआ है, लेकिन ट्वेल्थ मान के चलो स्टार्ट हो चुका है, क्योंकि जैसे हम लोग ऑर्गेनिक जाएगा तो तुम्हारा एलेवेंथ क्लास का ऑर्गेनिक की वहाँ पे रिक्वायरमेंट होगा। बिना एलेवेंथ क्लास के ऑर्गेनिक का आप वहाँ पे ट्वेल्थ क्लास का ऑर्गेनिक को टच ही नहीं कर पाएंगे, समझ में आया। तो इसी चलते पहले जोर दिया जा रहा है एलेवेंथ का, तो एक महीना के अंदर इसको कवर कर लेंगे, बाकी उधर हम लोग ट्वेल्थ को बहुत जल्दी जल्दी कवर कर लेंगे। एक महीना लगेगा तुम्हारा ट्वेल्थ का पूरा ऑर्गेनिक खत्म करने में, और वही चीज़ ये सब नहीं पढ़े हुआ रहेगा तो ऑर्गेनिक को तुम्हें 2 से 3 महीना प्लस चल जाएगा, और वो भी बेहतर तरीका से समझ नहीं पाता। लेकिन अब तुम यहाँ पे समझे हुए रहोगे तो वहाँ पे बहुत ही जल्दी जल्दी कवर हो जाएगा, ठीक है। बाकी फिजिकल और इनऑर्गेनिक का कहना नहीं, वो बहुत जल्दी हम लोग खत्म कर लेंगे, ठीक है।
तो टाइम पे सिलेबस कवर कराया जाएगा, बहुत सारा क्वेश्चंस हम लोग को प्रैक्टिस करना है, हर एक एग्जाम का प्रिपरेशन भी करना है, ताकि तुम कोई भी क्षेत्र में जाना चाह रहे हो, चाहे CUET में जाना चाहते हो या तो फिर सेंट्रल यूनिवर्सिटी में, या फिर तुम NEET का तैयारी करना चाहते हो, चाहे तुम JEE का करना चाहते हो, चाहे तुम जैक बोर्ड में ही सिर्फ टॉप करना चाहते हो, तो जिस भी तरह का तुम प्रिपरेशन करना चाहते हो वो यहाँ पे हर एक चीज़ का प्रिपरेशन करवाया जाएगा, ठीक है। टेंशन मत लेना केमिस्ट्री का, वो मेरे ऊपर छोड़ देना, ठीक है। बस खाली बार बार बोल रहे हैं तुम लोग रिवीजन करना छोड़ना नहीं, क्योंकि रिवीजन करना छोड़ोगे तो तुम्ही को घाटा होगा, तुम्ही को नुकसान होगा। उसमें बोलोगे कि केमिस्ट्री बहुत टफ होने लगा है, केमिस्ट्री बहुत आसान हो जाएगा अगर तुम डेली डेली पढ़ते रहोगे तो, ठीक है। उम्मीद करता हूँ सारे लेक्चर जितना बनाया जा रहा है वो तुम्हें प-, अच्छा तरीके से समझ में आ रहा होगा, पसंद आ रहा होगा, ठीक है। तो इतना मेहनत किया जा रहा है आप लोगों के लिए, बस एक यहाँ पे रिक्वेस्ट रहता है कि वीडियो को लाइक कीजिए, एक अच्छा सा वहाँ पे कमेंट कर दिए, ताकि उसको देखने के बाद हमें मोटिवेशन मिलता है कि चलो बच्चों को अच्छा तरीके से समझ में आ रहा है, ठीक है। तो इतना तो आप लोग कर ही सकते हो। बाकी चैनल में नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा। चलिए तो फिर मिलते हैं हम लोग अगले वीडियो में, जिसमें हम लोग अल्कोहल वगैरह का चर्चा करेंगे, ठीक है। तो आज का वीडियो यहीं पर रहने देते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।